हमें येटीज़ के बारे में बात करना चाहिए।
मेरे प्लान है अभी कुछ करने के।
आप फिर से उसी स्पॉट में जाओगे जहां आपको फुटप्रिंट्स दिखे थे, फिर क्या?
हाँ,
Do you miss picking up weapons?
Not at all. मेरे को तो अभी भी मिल जाएगा, मेरे को ऐसी कोई परेशानी नहीं है। बहुत सारे लोगों को मारना चाहता हूँ। <laughs>
<laughs> Kashmir, Himachal और उत्तराखंड में फ़र्क क्या होता है?
यार बहुत ज़्यादा वाइब का अंतर है यार। मतलब there are very few places इस दुनिया में जहाँ आप कह सकते हो that you are the first human beings ever to go. उसको कहते हैं कि वो भगवान शिव का सर्दियों का आवास है, सर्दियों में भगवान शिव वहाँ रहते हैं।
पर ट्रेनिंग में कुत्ते और बंदर क्यों खाने पड़ते हैं?
कि आप किसी चीज़ को मना ना करो, पर सिचुएशन ऐसी आ सकती है ना। हाँ, सांप भी हमने खाया है, सांप तो बहुत टेस्टी होता है।
पूरी फौज घुसी थी,
मतलब बहुत भारी मात्रा में फौज घुसी थी अंदर,
पर कैसे पता था कि ये टेररिस्ट है और ये टेररिस्ट नहीं है?
वो तो पता चल जाता है। एनकाउंटर होने मुश्किल हो गए थे। गवर्नमेंट बहुत सपोर्टिव थी, सारा पैसा जो सेंट्रल गवर्नमेंट का वहाँ जा रहा था तो that was the money that was funding all the terrorist organisations. तीन देश जो हर ट्रैवलर लिखता है कि उनके सबसे अमेजिंग एक्सपीरियंसेस रहे वो है सूडान, ईरान और अफगानिस्तान। क्योंकि यार मुस्लिम धर्म में ना जो हॉस्पिटैलिटी ना उनका एक कॉर्नर स्टोन है उनके धर्म का। इमोशनली अटैच तो मैं बहुत ज़्यादा हूँ, पर मैं हर किसी की डेथ इमेजिन कर चुका हूँ।
ये एक अंडररेटेड प्रैक्टिस है।
तो मैं वहीं हॉस्पिटल बगल में ही था, तो मैंने पूछा क्या हो रहा है, बोला सूरनकोट में कोई एनकाउंटर हुआ है तो बॉडीज़ आ रही हैं कुछ और इंजर्ड लोग आ रहे हैं। तो उसने ना उसी अफसर का नाम लिया तो जिसके घर से मैं आ रहा था। And it was such a thing ना, क्योंकि मैं एक मिनट पहले उस घर से निकला था, उसकी वाइफ को पता भी नहीं है कि उसके हस्बैंड की डेथ हो गई। तो
क्या yeti भी podcast बनाते हैं? दोस्तों, जब yeti meme की शुरुआत हुई थी ना, उससे पहले क्या हुआ था? उससे पहले इस इंडियन मिलिट्री लेजेंड के साथ हमने एक बढ़िया podcast रिकॉर्ड किया था। इनका नाम है मेजर सुशांत। ऑलरेडी तीन ब्लॉकबस्टर एपिसोड दिए हैं हमें, पर आज इनके साथ करी हमने एक बहुत लंबी कॉन्वर्सेशन जिसे हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया। पहले पार्ट में it's more related to the military, more related to yetis और काफ़ी फ्री फ्लोइंग जनरल कॉन्वर्सेशन है। दूसरा पार्ट इनकी एक्सप्लोरेशन और एक्सप्लोरेटरी साइड के बारे में। बहुत लंबी कॉन्वर्सेशन थी, इसलिए we thought we'll divide it into two parts. This is just part one of an epic conversation. एक बढ़िया special forces veteran conversation लौट चुकी है trs पर, एंजॉय कीजिए। Lots of love to you guys. जय हिंद। हमारे ऑल स्टार मेजर सुशांत का फिर से स्वागत है trs में।
Thanks भाई, thanks thanks a lot.
आप जानते हो कि हमारे पिछले कॉन्वर्सेशन की वजह से एक बहुत बड़ा इंटरनेट meme बन चुका है, जहां trs को लोग एसोसिएट करते हैं yeti के साथ।
वाह वाह वाह।
<laughs> मतलब अगर कोई भी trs का रील अपलोड होता है, उसके नीचे लोग कमेंट कर देते क्या yeti भी trs के मीम्स बनाते हैं।
हाँ, उसमें काफ़ी सारे लोगों ने कंट्रीब्यूशन दिया है, मैं तो छोटा सा हिस्सा हूँ उसका।
नहीं, पर आपका एपिसोड मेन था, वो yeti वाला एपिसोड मेन था।
हम्म
ये जो भी podcast हमने रिकॉर्ड किए, तीन podcast रिकॉर्ड किए थे, बहुत बड़ा रिस्पॉन्स आया ऑडियंस से।
हम्म
तो ये रिस्पॉन्स को आपने डाइजेस्ट कैसे किया? मतलब आपके नज़रिए से क्या हुआ?
कई कई सारे लाइक माइंडेड लोग जुड़े। वो मेरे को सबसे बड़ा, जिसके बारे में पहले बड़ा स्केप्टिकल हुआ करता था, यार क्या ज़रूरत है कुछ करने की, बोलने की या शेयर करने की एक्सपीरियंसेस। फिर मुझे लगा नहीं यार, बहुत सारे लोग हैं जिनकी सिमिलर थॉट प्रोसेस हैं, जो सेम चीज़ों से कनेक्ट होते हैं and they find lot of pleasure and intrigue and interest in what other peoples are doing. वो मेरे को सबसे बड़ी चीज़ लगी, क्योंकि इतने सारे लोगों ने देखा, और फौजी वाला तो शायद सबसे कम देखा है, पर adventure और yeti वाला बहुत ज़्यादा देखा है। सो that shows कि हाँ, मतलब लोगों में इन चीज़ों में इंटरेस्ट था जो मैं पहले ज़्यादा सोचता नहीं था।
लाइक माइंडेड मतलब क्या? एक्सप्लोरर्स?
हाँ, I mean मेरे को लगता है यार हम में से हर किसी में, क्योंकि हम अगर हम अपना देखें, हम जहाँ से आ रहे हैं, हम सब हंटर गैदरर्स ही रहे हैं, हम हमेशा से नोमैड्स रहे हैं, हम हमेशा से ट्रैवलर रहे हैं, हमको हमेशा से प्रकृति के जो अलग अलग चीज़ें हो रही हैं हमको फैसिनेट करते आ रही हैं। पर हमारी आजकल की जैसी ज़िंदगी हो गई है उसमें बिल्कुल वक्ती समय ही नहीं है, और ये केवल इंडिया में नहीं है, वर्ल्ड ओवर ये ट्रू है। तो वो कहीं ना कहीं से वो एक इनर लॉन्गिंग कनेक्ट होती है, है ना। हर कोई ब्रेक फ्री करना चाहता है, हर कोई एक्सप्लोर करना चाहता है, ना केवल outside world but also inner being. तो वो चीज़ें मुझे बहुत लगी।
जब आप आउटर वर्ल्ड को एक्सप्लोर करते हो, उसी एक्सप्लोरेशन से आपके इनर बीइंग की एक्सप्लोरेशन भी हो जाती है।
हाँ हाँ बिल्कुल यार, मतलब it is for me it's a supreme kind of meditative experience, क्योंकि I am cycling सुबह से शाम तक, I am absolutely alone, I am in the most beautiful of landscapes, दुनिया भर के, मतलब Africa was a transforming experience.
Okay, एक मिनट एक मिनट, होल्ड this thought.
तो
थोड़ा कॉन्टेक्स्ट दीजिए, क्योंकि कुछ ऑडियंस मेंबर्स ने शायद वो पहले वाले तीन podcast नहीं देखे, तो थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट दे दीजिए शॉर्ट में कि आप हो कौन और हम एक्सप्लोरेशन और साइकिल्स की बात क्यों कर रहे हैं।
हम्म तो अभी मैं एक्सपीडिशन पे हूँ जिसमें मैं सारे कॉन्टिनेंट साइकिल कर रहा हूँ और हर कॉन्टिनेंट की हाईएस्ट पीक क्लाइंब कर रहा हूँ, और जो धरती के लोएस्ट लैटिट्यूड हैं जिसके नीचे केवल अंटार्कटिका है, ऐसी तीन जगह हैं, न्यूजीलैंड में इनवर कारगिल, अफ्रीका में केप अगलास और अर्जेंटीना में उशुआया, साउथ अमेरिका में। तो ये तीन वो टिप्स भी मैं टच कर रहा हूँ।
और एक्सप्लोरेशन से पहले आप क्या करते थे?
उसके पहले मैं special forces में था, उसके बीच में मैंने थोड़ा चाइना में टाइम पास किया, फिर और इधर उधर घूमा।
<laughs> क्या टाइम पास किया था चाइना में?
मार्शल आर्ट सीख रहा था एक साल।
ओके, काफ़ी एडवेंचरस लाइफ रही है।
हम्म
पर क्या ये एक्सप्लोरेशन का बेस special forces से निकल के आया?
हम्म ना नहीं, ये मेरा शुरू से था, बिल्कुल शुरू से था।
नहीं? ओके
स्पिरिचुअलिटी भी और adventure भी, और पूरा इंटरकनेक्टेड है ये, इंडिपेंडेंट साइलोज नहीं है मेरे लिए। तो मैं जो कुछ भी करता हूँ मैं केवल एक पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए नहीं कर रहा हूँ, वो सब कुछ कनेक्टेड है मेरा।
जी।
क्योंकि स्पिरिचुअलिटी तो बेस है, क्योंकि बचपन से, क्योंकि वो मैंने किताबें बहुत autobiography of a yogi six class में पढ़ ली, उसके बाद मैं रामकृष्ण आश्रम बहुत बचपन से जा रहा हूँ, तो वो तो मेरी ज़िंदगी की फाउंडेशन है, और शायद उसने मेरी ज़िंदगी के रास्तों को बहुत सीधा रखा है।
बहुत टचवुड बहुत कम कॉम्प्लिकेशंस रही हैं मेरी ज़िंदगी में, और उसको सीधा रखने के लिए मैंने सेक्रीफाइसेस भी बहुत सारी करी हैं। Life is not easy, तो you have to choose and decide कि what is the right path for you, and for that you have to leave lot of things.
I think हमने टच अपॉन किया था लास्ट टाइम uh, एक एपिसोड में। मैं फिर से आपसे पूछूंगा सर, जब uh, आपने अपना मिलिट्री करियर का चैप्टर क्लोज किया तब एग्जैक्टली लाइफ में हुआ क्या था और आपके दिमाग में क्या चल रहा था? एक्सप्लोरेशन ही करनी थी या एक ब्लैंक स्लेट थी दिमाग में?
यार तब मेरी ऐसी स्टेट थी कि फ़ौज में जो कुछ करना था वो मैं कर चुका था और मुझे फ़ौज का पता है आगे क्या होने वाला है। मतलब it was a very predictive route. Fauj is very predictive organization, specially once you have finished off with your twelve years of service या थर्टीन ईयर्स जो आपकी फील्ड में होते हैं, उसके बाद बहुत ही प्रेडिक्टेबल प्रोग्रेशन है आर्मी में। और तब तक मेरा मतलब मेरे को बहुत सारी चीज़ों में इंटरेस्ट था, बहुत कुछ मैं करना चाहता था। मतलब ये मुझे नहीं पता था क्या करना था। मतलब मुंगेरी लाल के हसीन सपने बहुत सारे दिमाग में थे, है ना, बचपन के हसीन ख्वाब जो देखे थे, और कोई तरीका नहीं था कि यार वो सच कैसे होंगे, क्या होगा, कैसे होगा। पर वो होता है ना कई बार की ज़िंदगी में ये आप कन्विंस होते हैं कि क्या नहीं करना, पर आपको कई बार ये, मतलब ये नहीं पता होता क्या करना है। But I was ready to gamble, क्योंकि उसके बाद तो फ़ौज की अच्छी ज़िंदगी शुरू होती है बारह साल के बाद, है ना, you pick up command और बाकी फील्ड की नौकरी आपकी ख़त्म है या व्हाट एवर। पर मैं वो predictive run of the mill मेरे लिए it is a fantastic place, again I am saying, मतलब वो मेरा परसेप्शन ऐसा था। पर मेरे को बहुत कुछ करना था यार ज़िंदगी में। और तब से लेके मतलब मैंने दो हज़ार ग्यारह में फ़ौज छोड़ी और तब से लेके आज तक कितने, अब तो ज़्यादा साल हो गए आर्मी छोड़े हुए, हर साल मेरा बहुत एक फैसिनेटिंग रहा है, बहुत अलग रहा है और बहुत बहुत फुलफिलिंग रहा है।
सॉरी यार, आपका podcast का फ्लो तोड़ दिया, पर मैं बस ये कहना चाहता हूँ, firstly thank you for supporting us throughout the years. Secondly, हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम है beerbiceps SkillHouse. इसकी इंटेंशन ये है कि भारत की अपस्किलिंग जर्नी में हम अपना थोड़ा सा योगदान दे दें। हम लेकर आए हैं आपके लिए कमर्शियल एडिटिंग का कोर्स, क्योंकि ये है beerbiceps टीम का कोर स्किल सेट। बहुत सारे अपस्किलिंग कोर्सेज आ रहे हैं, तो at least check out beerbiceps SkillHouse, follow our YouTube channel, follow our Instagram page. But for now, enjoy this episode of T R S.
पिछले एक साल में उस फेज़ की वजह से जब आपकी भी रिकॉर्डिंग हुई थी uh, उसके बाद बहुत कुछ हुआ है। एंड uh, मैं बहुत बड़े बड़े लोगों से मिला हूँ, हस्तियों से मिला हूँ, क्रिकेटर्स, पॉलिटिशियंस, बिग बिजनेसमैन। बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछ रहे कि सबसे मेमोरेबल गेस्ट कौन था। मैंने अक्सर आपका नाम लिया out of all the six hundred guest.
वाह वाह यार, great,
बस ये कहना चाहता कि मैं आपको, हर कोई लाइफ में किसी ना किसी चीज़ को चेज कर रहा है।
fantastic, <laughs> thanks man, thanks.
Maybe I keep faujis and monks in a separate category. ये दो कैटेगरीज ना एक्सप्लोर कर रहे हैं लाइफ को, दिमाग को, दुनिया को।
एवरीवन एल्स चीज़ों को चेज कर रहे हैं, नंबर्स को, फेम को, मनी को, एटसेट्रा एटसेट्रा। और जितने भी फौजीज मिले उनमें से शायद आप सबसे मेमोरेबल हो because of what you chose to do after your फौजी करियर।
हम्म
तीन podcast किया आपके साथ, शायद पिछली बार आठ घंटों के लिए हमने बात करी थी, सात आठ, like it was a very long conversation.
हाँ, पिछली बार हाँ काफ़ी लंबा होता। हाँ जी। hmm
But मैं फिर भी आपको जान नहीं पाया हूँ क्योंकि जो भी आपके डिसीजंस है, जिस तरह से आप लाइफ जी रहे हो, प्लस आपकी एक बहुत हेल्दी लव लाइफ भी है, आप उसे भी बैलेंस कर रहे हो, ये बहुत रेयरली दिखाई देता है।
हम्म
प्लस जिस तरह से आप एक्सप्लोर कर रहे हो साइकिल पे, it's it's just a very different life and genuinely you are one of the most contented people I have met.
या यार मैं अलग, हाँ मैं अलग कर रहा हूँ क्योंकि मैं अगेन मतलब जो हम कर रहे हैं वो हमारी सोच का रिफ्लेक्शन है। मतलब it's a seed planted in our head which slowly grows and you know it engulfs your thinking. जो भी whatever we are doing, whatever state we are in, whatever how we react to situation, it's all somewhere subconsciously हमारे दिमाग में कुछ है which is controlling things. तो मेरे साथ भी ऐसे ही था। मतलब मैं समहाउ मेरे को बचपन से एक बड़ा, क्योंकि हमको डिसीजन लेने में बहुत परेशानी होती है कि यार सब लोग कर रहे हैं मेरे को ठीक नहीं लग रहा, तो मेरे को बचपन से ही किसी तरह से ये दिमाग में बैठ गया कि मेजोरिटी is always wrong.
<laughs>
तो मेरे लिए डिसीजन मेकिंग ना बहुत आसान हो गई।
वाह।
तो जो कुछ जब भी कोई मेरे को कोई ये रीज़न देता था कि यार मेजोरिटी तो यही कर रही है, तो it was very easy, I just used to turn one eighty degree opposite and do जो मैं करना चाहता था। क्योंकि मेरे को ये कन्विक्शन स्टैटिस्टिक्स या वैसे भी आप एनालिसिस कर लो तो if majority is doing it then there is something corrupt about it, either it is very easy और वेरी इजीली अटेनेबल और there is nothing great about it. I mean majority is wrong in majority of the cases, in few cases it is right. So <laughs> तो वो कन्विक्शन मेरे में शुरू से था ये वाला, तो इसीलिए मैंने कई सारी चीज़ें वो नहीं करी जो लोग जवानी में कर लेते हैं, और उसके कारण मेरे को बहुत फ्रीडम मिली अपनी बात। मैंने कभी घर नहीं खरीदा, मैंने कभी कोई पैसे नहीं बचाए, उसके थोड़े कष्ट भी हुए, but it gave me lot of freedom. तो you can you know when you have to leap forward you can leap the maximum when you have less baggage. अगर आपके पीठ पे काफ़ी भारी पिट्ठू है then you can not take a big leap, है ना। तो जितनी आपकी मिनिमल लाइफ है, जितने मिनिमल वांट्स हैं और जितना माइंड ब्राइट है, आप उतनी ज़्यादा लीप ले सकते हो। तो I was never fascinated और convinced by the way of the worlds, never. And I always had this habit of reading. जब से मैं छोटा था मेरा पूरा टाइम पढ़ने में जाता था, और ज़्यादातर मतलब शुरू में तो फ्लैश गॉर्डन और वो मैंड्रेक की कॉमिक्सें हुआ करती थी, फैंटम की, और मेरे को अभी तक वर्बैटम याद है वो कॉमिक्सें। और वो समहाउ मैं अपनी वही फैंटेसी जी रहा हूँ जो फ्लैश गॉर्डन कभी मार्स पे चला गया, कभी कहीं चला गया, और बिल्कुल बैरन लैंडस्केप है वो जो देख रहा है, वहाँ अकेले घूम रहा है और उसके एडवेंचर्स, और वो मतलब it left a deep imprint on me. And plus क्योंकि मैं बहुत स्पिरिचुअलिटी और बहुत फिलोसफी पढ़ रहा था, तो मेरे को तो शुरू से ही बहुत मैश्ड अप चीज़ें लगती थी।
और फिर मेरे को लगता है कि यार सक्सेस की हर किसी को अपनी डेफिनेशन ईजाद करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
It is not always the highest, the fastest, the brightest, the most liked, है ना। You know, bliss, peace, harmony, love, it's not a quantifiable quantity and which matters most.
ji.
तो इसीलिए मतलब उन मामलों में मेरे को बड़ा यकीन था कि जो समाज की जो परिभाषाएं हैं तरक्की की, उन्नति की, वो हो सकता है उसमें कुछ गलत हो या मेरे लिए सही नहीं है, और मेरे को अपने तरीके से परिभाषित करना है कि मैं ज़िंदगी में क्या पाना चाहता हूँ। और ये सब बहुत ही एक छोटे ख्वाब थे, मतलब हम तो हिंदुस्तान में तो इमेजिन नहीं कर सकते ना वो चीज़ें जो मैं कर रहा हूँ, मतलब मैं खुद नहीं सोच सकता था ये सब कुछ। पर जब हमारा यकीन बहुत तगड़ा है, जब हमें पता है, हम किसी ने बड़ा अच्छा कहा है कि there are many things in life which are worth more than the life itself, है ना। तो पर वो यकीन आने में वक्त लगता है, वो यकीन आपको अपने आप लाना पड़ता है कि आप समाज की स्थापित मानसिकता से हटके जो करना चाहते हो तो आप अकेले खड़े हो, है ना।
हम्म।
फिर अगर आप फेल हुए तो दुनिया आएगी बोलने के लिए, मैं तो पहले ही कह रहा था, है नमूना क्यों कर रहा है, पहले ही बोल रहे थे। तो you can sleep walk, जो रास्ते बने हुए हैं उस पर आप आराम से चल सकते हो, और जैसी ज़िंदगी दुनिया, वो उसमें भी कोई बुराई, मेरे को उसमें कोई बुराई नहीं लगती, पर आप अपनी सोच के हिसाब से चलो, वो आपकी चॉइस है। तो वो चॉइस मैंने हमेशा से रखी, और किस्मत से जो मैंने संबंध बनाए, जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरी जो वाइफ है वीना, हम लोग बचपन से क्लासमेट्स हैं, और जो मेरे दोस्त हैं, मतलब वो हमेशा से, और मेरी फैमिली हमेशा से मेरे साथ रहे हैं, क्योंकि उनको यकीन था मैं जो कर रहा हूँ। और जैसे कई हमने अपनी पर्सनल लाइफ में डिसीजन लिए बच्चे नहीं पैदा करने का, जो कुछ था वो वीना के लिए बहुत मुश्किल था, पर over a period of time she got convinced. तो वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, एक सॉलिड फाउंडेशन चाहिए आपको अगर ऐसी इमारत खड़ी करनी है अपने यकीनों पे, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अब इमारत के बारे में बात करते हैं।
हम्म।
एग्जैक्टली क्या हुआ जब वो मिलिट्री का चैप्टर शट हुआ? दिमाग में क्या था? एक्सप्लोरेशन करनी थी?
यार तब तो बिल्कुल ही कुछ भी नहीं था मेरे दिमाग में, क्योंकि I just मैं तब केवल बाहर निकलना चाहता था, क्योंकि मैं केवल अपनी फ्रीडम एंजॉय करना चाहता था पहले, क्योंकि थोड़ा बहुत पैसा मिलता है ऐसा, आपने पहले छोड़ दी पेंशनेबल सर्विस से, तो आपको ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा पैसा नहीं मिलता, कुछ लाख रुपए मिलते हैं। तो इतना था कि मैं एक दो साल निकाल लेता बिना कुछ करे। तो मैं सबसे पहले आराम से रहना चाहता था, कुछ वक्त अपनी फैमिली के साथ बिताना चाहता था, क्योंकि मैं हमेशा से ही फील्ड में रहा, बाहर ही था, तो कभी वो मौका ही नहीं मिला कि मैं आराम से रहूँ। पर तब किस्मत ऐसी हुई कि तभी के तभी जैसी मैंने आर्मी छोड़ी, मेरे को सूडान का ऑफ़र आ गया, सूडान जाने का। तो I was मैं वहाँ पे country I was country head for an aviation firm in Khartoum. तो we had, हमारे पांच हेलीकॉप्टर्स थे और दो एयरक्राफ्ट्स थे जो यू एन के लिए फ्लाई कर रहे थे। There there was a private company जो यू एन के कॉन्ट्रैक्ट पे थी।
तो मैंने बोला यार ये तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। तो इसीलिए मैं, मेरा कोई ऐसा प्लान नहीं था, बट इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी आई तो मैं तुरंत फिर सूडान चला गया। और मैं तो एक महीने भी नहीं रहा इंडिया में, और हमने तो घर ख़रीदा ही रिटायरमेंट के बाद था, क्योंकि मेरे पास तो मैंने तो कभी कुछ किया ही नहीं था। तो it was a tough decision, क्योंकि then again सारा घर पैक करो और वाइफ भी खार्तूम आए जहाँ पे मतलब कुछ पता ही नहीं था क्या है, और सूडान बीइंग सूडान वहाँ पे तो कुछ फैसिलिटीज़ और उस टाइप की कुछ चीज़ थी नहीं।
कैसी जगह है?
यार मुझे तो बहुत अच्छी लगी खार्तूम, क्योंकि वो वाइल्डनेस अभी भी बरकरार है वहाँ पे। अभी तो खैर सिविल वॉर चल रहा है तो थोड़ी सिचुएशन ख़राब होगी, लेकिन यार बहुत अमेजिंग, बहुत अमेजिंग देश है, बहुत गज़ब के लोग हैं। और कितने भी ट्रैवल अकाउंट पढ़ो, बहुत पुराने टाइम से लेके आज तक के, शायद मैंने पहले ही बोला होगा, जो तीन देश जो हर ट्रैवलर लिखता लिखता है जिसके बारे में कि उनके सबसे अमेजिंग एक्सपीरियंसेस रहे वो है सूडान, ईरान और अफ़गानिस्तान।
वाह।
क्योंकि यार मुस्लिम धर्म में ना जो ओरिजिनल प्योरिटी, जो प्योरिटी अभी तो फंडामेंटलिज्म उसके कारण बहुत चीज़ें खराब हो गई, हॉस्पिटैलिटी ना उनका एक कॉर्नर स्टोन है उनके धर्म का। हमारे लिए भी है अतिथि देवो भव। अब क्योंकि मैं तो हिंदुस्तानी हूँ तो मैंने बाहर के वो वो एक्सपीरियंस नहीं किया, पर सूडान में यार मतलब इतने लोगों ने मेरे को, खासकर जुम्मे के दिन, जिस दिन फ्राइडे था, मैं जब साइकिल कर रहा था, इतने लोगों ने बुला बुला के मुझे खिलाया। तरबूज काट काटते हैं वो लोग और चाय पीते हैं, मतलब मेरा पेट इतना भर चुका था खा खा के कि मैं तो भग लेता था, जैसे कोई बुलाता तो मैं साइकिल तेज चलाता था, आगे निकल लेता। पर वहाँ लड़कियाँ आराम से आपसे गले मिलती हैं, हाथ मिलाती हैं, कोई मतलब उनमें बिल्कुल उस टाइप की वो नहीं है। अब धीरे धीरे चीज़ें थोड़ी खराब, मैंने तो एक साल पहले ही बताया था, तो मेरी तो बहुत हसीन यादें थी सूडान की।
सिविल वॉर पॉलिटिकल रीजंस की वजह से हो रही है?
हाँ यार, वो तो उनके पैरामिलिट्री आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्सेज में लड़ाई चल रही है ना, क्योंकि जो उनका प्रेसिडेंट था उसको हटा दिया, आर्मी टुक ओवर, देवर उन उनने इलेक्शन कराने थे, इलेक्शन हुए नहीं, फिर वो जो वो जो उनका पैरामिलिट्री फोर्स और फिर आर्मी चीफ के बीच में लड़ाई हो गई, तो वो आपस में एक दूसरे को मारने में लगे हुए हैं सूडान में।
पैरामिलिट्री और आर्मी में फ़र्क क्या होता है?
हाँ हाँ नहीं, जैसे आर्मी आर्मी है प्रॉपर और पैरामिलिट्री मतलब सी आर, जैसे हमारे यहाँ सी आर पी एफ है, बी एस एफ है, रैपिड एक्शन फोर्स है, ये सारे पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, होम मिनिस्ट्री के अंडर में आते हैं। तो ऐसे जो उनके जो पैरामिलिट्री फोर्स हैं, जो इंटरनल सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए होते हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस होते हैं, तो उसमें और आर्मी में लड़ाई चल रही है।
जी। कब से?
अभी तो हो गया एक साल से ऊपर हो गया है।
ओके, बहुत रैंडम सवाल है, पर वेज खाना मिल जाता है सूडान में?
हम्म। नहीं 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 वेज मिल जाता है, सॉरी मैं अफ्रीका, वेज मिल जाता है।
नहीं, वेज खाना मिलना,
बेसिकली उनका जो एक खाना होता है उसको फुल बोलते हैं, वो वो ब्रेड होती है बन टाइप की और बड़ी सी बीन्स होती हैं राजमा के जैसी और उससे बड़ी, वो उनका स्टैंडर्ड खाना है। पूरे सूडान में वही मिलता है ब्रेकफास्ट लंच डिनर में। और मुझे तो बहुत अच्छा लगता था, मुझे कोई परेशानी नहीं थी, तो वो आराम से मैं खाता रहता था।
पर इतना ज़्यादा मेमोरेबल एक्सपीरियंस क्यों था कंसिडरिंग कि आपने पूरे दुनिया में साइकिलिंग करी है, तो सूडान क्यों?
यार सूडान का एक तो इजिप्ट, मैं कुछ बुरा नहीं कहना चाहता, पर इजिप्ट से आप कुछ मतलब वो बहुत ही अमेजिंग जगह है, पर वहाँ के लोगों टूरिस्टी टाइप हिसाब किताब हो जाता है, मतलब you are just hassled by all the things because पूरा इजिप्ट टूरिस्ट ही है, है ना।
हम्म
तो वही पैसे आपसे इल ट्रीट करेंगे, पैसे मत दो और पीछे पड़ जाएंगे बैगर्स और वो सारी चीज़ें। तो अब जैसे ही सूडान में एंटर करते हो आप, वो एक बिल्कुल ही, एक तो वीरान डेजर्ट है, पूरा सहारा डेजर्ट है, बिल्कुल शांति है, वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत मेहमान नवाजी करते हैं और बेहद खुश मिजाज लोग हैं। तो वहाँ के इतने हल्ले के बाद जब आप एकदम से शांति देखते हो और बिल्कुल विल्डरनेस देखते हो, और मेरे को तो वैसी ऐसी जगह जगह बहुत ज़्यादा पसंद है, और ऊपर से लोग जो इतने अच्छे हैं, जो कभी आपको किसी बात के लिए ना नहीं करते, हमेशा उनके घर खुले हैं मेहमान नवाजी के लिए, तो एक बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंग एक्सपीरियंस होता है।
फिर सूडान छोड़ा क्यों आपने?
फिर यार वो मेरी तमन्ना थी मार्शल आर्ट्स जाने की, चाइना जाने की। तो सूडान में मतलब इतने पैसे हो गए थे कि मेरे तीन साल निकल जाते बिना कमाए हुए। तो फिर अब मतलब यार ऐसी वो क्रॉस रोड आ जाती है ज़िंदगी में कि आपने हसीन ख्वाब तो बहुत सारे सजाए थे, पर आप में दम नहीं होती उनको पूरा करने की, क्योंकि वो राह बड़ी मुश्किल है। तो जब मेरे फ़ौज के आखिरी दिन थे, तो मैं असम राइफल में था, तब नॉर्थ ईस्ट में पोस्टेड था, तो मेरे पास शाम को कुछ करने को कभी कभी नहीं होता, तो इंटरनेट कैफ़े खुला था नया नया, तो वहाँ जाके ऐसी ब्रूसली ब्रूसली की पिक्चरें देखी, फिर से thirty six chamber of Shaolin temple देखा, जेटली की हीरो है जिसने नहीं देखी they must watch that movie, वो देखी। तो यार फिर से वो कुछ कीड़ा जागा दोबारा कि यार कुछ करना चाहिए, तो जाके मैं इंटरनेट कैफ़े में सर्च करने लगा चाइना में मार्शल आर्ट स्कूल, तो एक मिल गया, तब एक ही हुआ करता था बड़ा स्कूल। तो मैं बैठता बैठ के वो पढ़ता रहता था रिव्यू स्टूडेंट्स के और उनकी एक्टिविटीज़ देखता रहता था। तो यार मेरी बड़ी इच्छा होती थी यार एक बार चल के तो मार्शल आर्ट सीखना चाहिए चाइना जाके।
कहाँ गए आप?
मैं गया था यार, एक Kunyushan Shaolin martial art school था एक, तो ये मतलब बीजिंग और शंघाई के बीच में एक यांता करके जगह है उसके पास।
चाइना कैसी जगह है?
चाइना अमेजिंग यार, अमेजिंग, मतलब जो चाइना गया नहीं है वो सोच नहीं सकता कि चाइना क्या है।
लोग अक्सर वही वेज खाने के लैक की वजह से नहीं जाते,
हाँ हाँ, वेज नहीं मिलता वहाँ पे खाना, तो मिलता ही नहीं है वेजिटेरियन खाना, है ही नहीं, उनका कॉन्सेप्ट ही नहीं है।
मिलता ही नहीं, है ही नहीं वेज,
वो लैक्टोस इंटॉलरेंट है, वहाँ दूध नहीं मिलता है तो पनीर नहीं मिलेगा वहाँ, केवल सोया मिल्क मिलता है और टोफू मिलता है वेजिटेरियन के नाम पे, टोफू मिलता है।
तो पनीर नहीं मिलेगा। <laughs> मिल जाता है।
पर अब जैसे मेरी हम वीना के लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो तो हम लोग स्कूल में, हमारा स्कूल बिल्कुल <clears throat> जो अकेडमी थी वो बिल्कुल कुन्यूशान माउंटेन रिजर्व है उसके बेस में था, तो सर्दी में खूब बर्फ़ गिरती थी, हम केवल वीकेंड्स को बाहर जा सकते थे, खाना वहीं पे बनता था। तो उसका खाना होता था उबले आलू, उबले खीरे, उबले टमाटर, तोफू और चावल, बस, कोई मसाला नहीं, कुछ भी नहीं, ये खाना होता था उसका। मैं तो नॉनवेज खाता था तो थोड़ी उसमें हुआ करती थी वैरायटी, तो वो था। तो हाँ, तो फिर सूडान में मैंने इसलिए छोड़ा कि, और वहाँ पे काफ़ी अच्छा चल रहा था यार, कुछ ऐसा ज़्यादा काम नहीं था, आप आराम से बैठे हो, इंडिपेंडेंट कंट्री हेड, सब कुछ चल रहा है। पर फिर वही ना यार, आपने सोचा तो था कि आपको करना है, फिर आप क्रॉस रोड पे आ गए क्योंकि फाइनेंशियल, अभी आपने फ़ौज छोड़ी है, फौज छोड़ के आप पूरा घर पैक करके सूडान आए हो, अब फिर दोबारा घर पैक करके आप चाइना जाना चाहते हो, जिसके बाद आपकी कोई जॉब श्योरिटी नहीं है, क्योंकि आजकल की दुनिया उस ज़माने में भी ऐसी थी, आपने एक बार जॉब छोड़ा तो आपके पीछे दस हज़ार लोग खड़े हैं आपका जॉब लेने के लिए, एंड आपके पे स्टैम्प लग जाती है यार ये रिलायबल नहीं है बंदा है, ये इसको ज़्यादा ही सबैटिकल चाहिए तो भाई सबैटिकल भी रह ले तू टाइप्स में। पर फिर मैंने ऐसे ही आधे मन से मेल लिखी वो चाइना में उस अकेड स्कूल में कि मैं आना चाहता हूँ, ये सोच के कि वो शायद मना कर देंगे तो मेरा अपना अंतर्द्वंद्व है वो ख़त्म हो जाएगा कि यार मेरी तो बड़ी इच्छा थी, मैंने कोशिश भी करी, सामने वाले ने मना कर दिया तो मैं क्या मैं क्या करूँ है।
हम्म
पर उन्होंने मेल करी तीन दिन के बाद कि you are most welcome, tell us when you are coming. <laughs> बोला ओ शिट, अभी तो फंस गए
और फीस कितनी थी
यार। उस आज के ज़माने में करीब चौदह पंद्रह लाख तो होगी, हाँ टोटल
टोटल? कितने कितने टाइम के लिए?
एक साल के लिए।
ओके। और कौन सा मार्शल आर्ट सिखाया,
यार मैंने सीखा वहाँ पे बाजी, विंगचन और ताइची और चीगोंग।
क्या बदला आपने?
यार बहुत कुछ बदला मेरे में <clears throat> मेरे में तो एक तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाता है। एक तो जो हमारे मंक्स हुआ करते थे ना पुराने, मार्शल आर्ट कभी भी ऑफेंसिव नहीं रहा है, वो हमेशा से डिफेंसिव रहा है। और क्योंकि वो मंक्स के लिए डेवलप किया था, जब वो लंबी लंबी यात्राओं पे जाया करते थे तो डाकू लुटेरे आ जाया करते थे उनसे बचने के लिए, और वो अपनी बॉडी और मन को कंट्रोल करने के लिए था। तो it is मतलब बहुत बॉक्सिंग से अलग है जहाँ पे प्योर पैशन या एम एम ए है ना, जहाँ पे केवल गुस्सा और वो है और बिल्कुल स्क्रूड अप पर्सनल लाइफ है, है ना। ये ये उस तरीके का नहीं है। ये आपको पूरा एक्शन भी, लीथल किलिंग स्किल्स भी सिखाते हैं, प्लस साथ में मेडिटेशन भी सिखाते हैं जो एक इंटीग्रल हिस्सा है। और आप वायलेंस का इस्तेमाल तभी करते हो जब वो बिल्कुल ही लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, मतलब लास्ट ऑप्शन है, उसके अलावा और कुछ नहीं है। तो वो, और ख़ासकर ये कॉन्फिडेंस है ना, जब भी आप स्ट्रीट में किसी बुरे बंदे से मिलते हो, अगेन मेरे को कभी ईविल के सामने झुकना अच्छा नहीं लगता है कि यार कोई भी आए, शराबी आए, चाकू लेके, आप अपनी मॉम के साथ जा रहे हो या अपनी बहन के साथ जा रहे हो, वाइफ के साथ, आप क्या करोगे यार, वो बिल्कुल यूजलेस बंदा है, उसके कुछ वो नहीं है। पर आपको अपना वॉलेट भी निकालना पड़ेगा, आपको हाथ भी जोड़ने पड़ेंगे, यार माफ़ कर दे यार भाई, जो चाहिए ले ले। क्यों यार, मतलब इससे मुझे सख्त नफरत है, सख्त नफरत है। तो मैं अपने आप को इतना कॉम्पिटेंट बनाना चाहता था कि मैं इन बुराइयों के सामने ना झुकूं जब तक हो सके।
प्लस आप एक special forces वेटरन हो,
हाँ, तो वो मारने और मरने का डर वैसे भी नहीं है, पर हमारे टाइम में यार ऐसा हुआ करता था कि आ, क्योंकि हम लोग इतने हैवीली डिप्लॉयड थे ऑपरेशंस में, तो हमारे यहाँ ना मार्शल आर्ट्स ट्रेनिंग है टेकन अ बैक सीट। हम जब वापस आते थे तो कन्वेंशनल ऑप्स में चले जाते थे, वो जो ट्रेनिंग होती थी। फिर वहाँ से थोड़ा सा आते थे तो फिर हमारी टीम आगे वैली में चली जाया करती थी। तो वो जो कंसोलिडेटेड ट्रेनिंग जो हमारे बेस में होती थी ना, वो बंद हो गई थी।
पर आपको हैंड टू हैंड कॉम्बैट की ट्रेनिंग थी पहले से?
बहुत बहुत मायने, क्योंकि हैंड टू हैंड कॉम्बैट की ट्रेनिंग में आप तब निष्णांत होते हो जब वो आपका रिफ्लेक्स बन जाता है कि जैसे आपको किसी ने पीछे से पकड़ा, आपने सोचा नहीं और आपने पीछे मुड़ के उसकी कॉलर पकड़ी और उसको किक मारी, मतलब ये रिफ्लेक्स है, आपको सोचना नहीं पड़ रहा। तो उस लेवल की ट्रेनिंग में आने के लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ती है, किसी भी चीज़ को मसल मेमोरी बनाने के लिए बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो वो नहीं हो पा रही थी, अब होती है, अब now it is very professional.
पर अगर आपको एक एम एम ए के केज में डाल दिया, will you be able to fight?
हाँ, I will be able to fight, पर मैं जीत पाऊंगा कि नहीं वो मेरे को पता नहीं है। अगेन it is training, क्योंकि मैं बहुत लड़ा हूँ वहाँ पे जाके। जब मैं चाइना में था तो मैं हमने बहुत एम एम ए किया है।
किया है आपने?
हाँ, क्योंकि वहाँ पे हर फ्राइडे को स्पारिंग होती थी। तो जो भी आप सीख रहे हो, एक तो जैसे you have also learn karate शायद, है ना, पहले जूडो, तो जूडो ऐसे सीखना, ट्रेनिंग हॉल में सीखना अलग बात है, पर जब आप किसी से लड़ रहे हो तो वो एक अलग बात है, है ना।
जूडो। हम्म
आपने किक्स तो बहुत प्रैक्टिस कर ली, पर जब असली में उतरते हैं तो फिर हालत थोड़ी सी ख़राब होती है। तो वो उस डर को हटाने के लिए, उस झिझक को हटाने के लिए हर फ्राइडे को स्पारिंग हुआ करती थी वहाँ पे।
okay. कोई
और वैसे भी यार एन डी ए में मतलब वैसे बॉक्सिंग में मैं किया करता था, तो वो तो कोई हेजिटेशन है नहीं मारने मुरने की या कुछ ऐसा।
ओके, तो mainly for the meditative side and for the training आप इसलिए,
हाँ, for the physical side and the meditative side, क्योंकि वो एक अलग एक्सपीरियंस है वो इट क्योंकि physical power has a limit, but when you combine it with your mental strength, you know, जैसे चीगोंग का क्या फंडा है कि ची रिसाइड्स इन, उनका ऐसा है कि लोअर बेली में ची रहती है, प्राण बोलते हैं जिसको।
जिसे हमारे देश में प्राण कहा जाता है,
हाँ, <clears throat> तो with practice and with imagination and visualization you can direct that chi to any part of your body. तो जब हम सिर से ब्रिक वगैरह तोड़ते हैं तो वो चीगोंग का हिस्सा है। तो केवल केवल कंडीशनिंग नहीं कि आप अपने सिर को स्ट्रांग कर रहे हो या हाथ पे जब लकड़ी तोड़ रहे हो तो हाथ को स्ट्रांग कर रहे हो, वो तो कर ही रहे हो। वो कंडीशनिंग बहुत ज़्यादा होती थी हमारी। तो कंडीशनिंग ऐसी होती थी कि इसको हम पेड़ पे ना एक हज़ार बार ऐसे बोलते थे, वन थाउजेंड, बस लगे पड़े हम वन थाउजेंड बार मारने के लिए, तो ये बिल्कुल रॉक सॉलिड हो जाती है। फिर ऐसे स्टांस में खड़े हैं पैर पे, तो एक बंदा इधर एक बंदा इधर, और लगातार किक मारता रहता है पैर पे, ऐसे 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 ना, खूब तेज तेज किक्स, तो you become very solid. सिर के लिए आप सिर को ज़मीन पे टच करके मतलब करीब पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा, फिर एक घंटा ऐसे लेटे रहते, मतलब सिर नीचे टच करके, तो it becomes very strong. But when you start, when you learn to direct your chi from, you know, from your lower abdomen to any part of the body, then it becomes doubly strong.
ची कहाँ रहती है?
Chinese के हिसाब से it is in lower abdomen. और वो विजुअलाइजेशन एक्चुअली बहुत आसान है, बहुत अच्छा विजुअलाइजेशन होता है उससे।
लोअर एब्डोमेन मतलब रिप्रोडक्टिव सिस्टम के यहाँ, उसके ऊपर।
नहीं नहीं नहीं, नाभि के नीचे।
ओके, हारा चक्र जैसे कि
तो you visualise कि पूरी एनर्जी वहाँ पे रिसाइड कर रही है। You can imagine it as a fluid, you can imagine it as anything else, and then you are directing it, you are directing it to your, जैसे ब्रिक तोड़नी है तो you are directing it to your fist and then you are punching it, और या सिर पे ब्रिक तोड़नी है तो you are directing it to your head and then your head is becoming stronger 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 and then you, it makes lot of difference.
पहले विजुअलाइज करते हो या पंच करने के समय विजुअलाइज करते हो?
यार एक तो एग्जीबिशन वाली चीज़ें होती हैं, है ना, जैसे आप डेमोन्स्ट्रेशन दे रहे हो किसी आयरन रॉड को तोड़ने का या बहुत सारी ब्रिक्स को तोड़ने का, then there is a process that you stand and then you direct your chi to your head, ऐसे करके करते हैं, and then you break.
जी,
But when you are fighting then it should become automatic, which is a higher state. अब वो उस तरीके का मैंने किया नहीं, क्योंकि जब हम स्पैरिंग करते थे तो नेचुरल रिफ्लेक्सेस होते थे यार, आए और बस मतलब लड़ाई शुरू कर दी, उसमें ही मेरे को नहीं पता कि हम ची डायरेक्ट हम तो नहीं कर पाते थे। पर जो रिफाइंड मास्टर है, मतलब हमारा मास्टर तो इतना स्ट्रांग था कि वो एक फिंगर से हमको ऐसे मारता था और हम पीछे चले जाते, मतलब बिल्कुल तेज फोर्स है, just one finger, very strong.
क्या फील होता था?
बिल्कुल it's something like a bullet यार, मतलब you just go back, तो ब्रूसली का वन इंच पंच फेमस है, वो केवल वन इंच दूर रखता था बॉडी से इसको। यूट्यूब में वीडियोज़ हैं बहुत सारे। And then he used to hit, तो करीब ना चार फीट पीछे कुर्सी रखी रही एंड बंदा बिल्कुल पीछे जाके गिरता था। वीडियोज़ हैं यूट्यूब में, वीडियोज़ हैं इसके देखने लायक। तो he could direct so much of, हम तो ऐसे मारते हैं ना, दूर से लाते हैं, क्योंकि जितने दूर से आएगा उतनी तेज़ लगेगा। जस्ट वन इंच यहाँ पे बॉडी है तो ऐसे पंच करता था वो।
ये एम एम ए फाइटर्स क्यों नहीं यूज़ करते चीगोंग?
यार मेरे को ना यहाँ पे मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लम सी होती है, क्योंकि मैंने ये देखा है कि एक तरफ तो हम इतनी बातें कर रहे हैं कि फिजिकल और मेंटल एस्पेक्ट मिल रहे हैं, मतलब they should be the most lethal fighters, but when you see जब ये एम एम ए की फ़ाइट हो रही है, बॉक्सिंग में कोई भी आपको चाइनीज़ या इस टाइप का बंदा जो ये प्रैक्टिस कर रहा है वो आपको टॉप पे नहीं मिलेगा। मे बी इसका कारण ये है कि वो वो इस तरीके से इस फॉर्म को आगे ले जाना ही नहीं चाहते हैं, क्योंकि बेसिकली तो डिफेंस के लिए है ये, ऑफेंस के लिए नहीं है, ये वो गुस्से के लिए नहीं है। एम एम ए क्या है यार, प्योर एग्रेशन है ना, एंगर एग्रेशन की जस्ट वो करो, तो वो ये ये उन चीज़ों के लिए बना ही नहीं है। तो सब आप उसकी कुछ टेक्निक्स को यूज़ कर सकते हैं उसमें, पर क्योंकि इन लोगों को इंटरेस्ट ही नहीं है कि कोई जो असली में जो प्रैक्टिशनर है वो तो बुद्धिस्ट मंक्स हैं, वो तो एम एम ए केज में आएंगे नहीं, क्योंकि उनका तो मुद्दा ही नहीं है, मकसद ही नहीं है वो सारा कुछ करना। तो इसीलिए क्यों, और ये तो सब मतलब ऑल the सारे पैशंस इन्वॉल्व है ना एम एम ए वगैरह में, गुस्सा है, एंगर है, लस्ट है, है ना, आगे बढ़ना है, लोगों को जान, लोग पीपल should know them, या जो कुछ भी है, वो तो बिल्कुल ही बुद्धिज़्म की फ़िलासफ़ी या कोई भी जो सीख रहा है कुंगफू और ऐसे मार्शल आर्ट, उसकी फ़िलासफ़ी से वन एट्टी डिग्री अपोजिट है। वो तो प्रो, वो प्रोपोगेट ही नहीं करते हैं वो सारी चीज़ें, ऐसी चीज़ें।
वाह, ओके। उस एक साल के बाद क्या हुआ?
यार फिर उस एक साल के बाद मैं वापस आया और फिर टोटल ब्लैंक था, क्या करना, नौकरी तो करनी थी नहीं, वो कुछ एटीट्यूड था नहीं मेरा, तो मैंने सोचा सब जीमैट करते हैं। तो यार जीमैट के लिए मैंने मैंने सोचा मैं भी पढ़ लेता हूँ यार, पर मेरा मेरा कुछ और विचार था।
एम बी ए करना था।
मेरा था तब रिन्यूएबल एनर्जी नई नई आ रही थी, तो मेरे एक दोस्त का बड़ा बिजनेस था रिन्यूएबल का, बड़ा तो क्या क्या he was also, उसका स्टार्टअप था रिन्यूएबल का। तो यार तब बहुत कन्फ्यूजन रहता है ना, कुछ भी नहीं पता। और वो तब हम लोग बहुत ही फौज में बहुत ही हम अलग ज़िंदगी बिताई, उसके बाद सूडान, उसके बाद चाइना, तो मैं तो बिल्कुल दुनिया से एक्सपोज ही नहीं था, तो मेरे को कुछ आइडिया नहीं था, कुछ अच्छा करना था पर क्या करना है ये कुछ पता नहीं था। पर लोगों ने बोला यार तू एम बी ए करके भी अच्छा कर सकता है, तू पढ़ ले। तो कर लिया, मेरे नंबर भी ठीक ठाक आए, छः सौ नब्बे मेरे नंबर आए। पर फिर पुराने पाप काफ़ी ज़्यादा थे कि बारहवीं में तो हमने पढ़ाई नहीं करी, वहाँ सेकंड डिवीज़न में पास, फर्स्ट डिवीज़न मतलब barely made it to first division, और एन डी में बिल्कुल ही नहीं पढ़ाई करी, सी जी पी ए तो वहाँ कुछ फोर का था हमारा सी जी पी ए टेन में से।
<laughs>
<laughs> <laughs> तो ऐसे करके इसमें ये सब पुरानी चीज़ें देखते हैं ना। और मैं भी फन्ने खां था, मैंने बोला ऐसे छोटे मोटे इंस्टीट्यूट में तो अप्लाई करना नहीं, हार्वर्ड और स्टैनफोर्ड और ऐसी जगह अप्लाई किया। आई I am में भी किया था, किसी ने जवाब ही नहीं दिया। But in the hindsight it was the best thing that would have happened, as you are saying कि मतलब मैं नहीं कर सकता था वो काम, मेरा बिल्कुल एटीट्यूड नहीं था, तो वहाँ पे नहीं होना was a blessing in disguise. पर उसके लिए जो मैंने मेहनत करी वो it it kept me in good stead. उससे मेरे काफ़ी फंडे भी क्लियर हुए, क्योंकि मैंने बहुत हटके काम किया था, जो पढ़ाई मैंने इतने सालों से इस तरीके की नहीं करी थी, वो करने से काफ़ी मतलब फ़ायदा तो मेरे को उससे बहुत हुआ।
ओके, सबसे क्रेजी जगह कौन सी थी भारत में?
यार मैं बहुत मतलब एक्सपीडिशन के चक्कर में तो मैं बहुत क्रेज़ी जगह में ऑलरेडी जा चुका था। तो सबसे क्रेज़ी जगह जो मैं गया था वो इंडिया चाइना के बॉर्डर पे एक माउंटेन है नेगी कांग सांग करके, वो सात हज़ार मीटर का पहाड़ है एंड अनक्लाइम्ड माउंटेन है वो। और वो हम लोग गए थे दो हज़ार पाँच में, और वो पहला एक्सपीडिशन था ever to go into that region. और अरुणाचल में सेपा डिस्ट्रिक्ट आती है, और वहाँ मतलब बिल्कुल ही जो ट्राइबल दिखते हैं ना यार, वो क्या कहते हैं, चूहे खाते हैं जो, वो चूहों के एक बिल में धुआं करेंगे, दूसरी जगह से वो लगा के रखेंगे, और फिर ढेर सारे चूहे पकड़ते हैं, वहाँ डेलिकेसी है चूहे, तो उसके पिछवाड़े से डंडी घुसाएंगे, मुंह में निकलेगी, उसको स्मोक करेंगे और ऐसे बाजार में लेके घूमते रहते हैं चूहे <laughs> खिलाने के लिए, उनकी बेसिक डाइट है वो।
आपने खाए हैं?
नहीं यार हमने नहीं खाया, वो एक्सपीडिशन में ज़्यादा पता चला पेट ख़राब हो जाता तो और लेने के देने पड़ जाते, वहीं बैठे रहते, तो इसलिए हमने रिस्क नहीं ली।
<laughs>
तो तो वहाँ पे एक स्टेज के बाद ना ट्राइबल्स भी, आखिरी विलेज था वहाँ पे, उसके आगे कभी ट्राइबल्स भी नहीं गए थे। तो हम लोग जब उस जगह पे गए वो इतनी ज़्यादा सुंदर थी, मतलब there are very few places इस दुनिया में जहाँ आप कह सकते हो that you are the first human beings ever to go, and we are the first human beings ever to go to that place. इतनी सुंदर प्रिस्टीन लेक, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर वाटर, और वो जंगल जहाँ पे कोई नहीं गया था। तो वो एक बहुत ही एक उसको कहते हैं कि वो भगवान शिव का सर्दियों का आवास है, सर्दियों में भगवान शिव वहाँ रहते हैं, ऐसा कुछ मान्यता है वहाँ पे लोगों की। बट एनीवे वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। तो वो ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस बहुत रेयर होते हैं, बाकी जगह तो आप जाते रहते हो, वहाँ पे कई लोग और भी गए हैं, पर वो जगह ऐसी थी जहाँ हम मतलब it was a literal blank on the map. हमारे इंडियन आर्मी के पास जो मैप्स थे, अब तो सैटेलाइट से सारे मैप्स बन जाते हैं, पहले नहीं हुआ करता था जब हम गए थे, तो उस एरिया का मैप ही नहीं था यार कोई। तो हम लोग ही पूरा मतलब जी पी एस की रीडिंग्स लेके और सारा कुछ करके हम उस आगे के एरिया का जो फिल इन the blank हमने जो मैप पे किया था वो हमने किया था आके।
इंडिया की पूरी मैपिंग कंप्लीट हो चुकी है?
हाँ अब तो यार हंड्रेड अब तो अब तो इंडिया की खुद ही की इतनी सारी सैटेलाइट्स हैं और सब कुछ है, अब तो सारी मैपिंग सैटेलाइट से होती है,
पूरी तरह से, मतलब फोटो फोटोग्राफ्स होते हैं एरियाज के।
फोटोग्राफ्स, टोपोग्राफी, सब कुछ। क्योंकि जैसे माउंटेन है, आपको ऊपर से तो माउंटेन माउंटेन और प्लेन एक जैसा दिख रहा है, ऊपर से आप एवरेस्ट भी देखोगे तो प्लेन टिप ही दिखेगी, ग्रेडियंट नहीं पता चलेगा। तो अभी की तो सैटेलाइट्स इतनी एडवांस हैं कि वो पूरी ग्रेडिंग के साथ आपका बहुत सारे सॉफ्टवेयर आ गए हैं अभी।
ये मैंने आपसे लास्ट टाइम भी पूछा था, फिर से पूछूंगा। आ, इंडिया में अनएक्सप्लोर्ड रीजन्स है बहुत सारे अभी भी?
अब तो मेरे को नहीं लगता, मतलब अब ऐसे शायद कुछ जगह होंगी जहाँ पे, जैसे अंडमान के वो जड़ावा ट्राइब जहाँ पे रह रही हैं, कुछ ऐसे आइलैंड्स हैं, या नॉर्थ छत्तीसगढ़ में या अरुणाचल में शायद कुछ ऐसी जगह होंगी जहाँ पे ह्यूमन बीइंग्स नहीं गए हैं, पर मैपिंग तो पूरी हो रखी है। हाँ, ऐसी जगह होंगी, अरुणाचल वगैरह में हो सकती हैं ऐसी जगह जहाँ पे कोई गया नहीं कभी।
जहां आप गए थे ये ट्राइबल एरिया के आगे, आ, क्या फील हुआ था वहाँ? If you actually the first human being to ever go there, कुछ तो अलग एनर्जी होगी वहाँ।
मतलब वो जो जो प्रिस्टीननेस होती है ना जगह की, जो वो नेचर, आप ऐसे जो आप प्योर नेचर में जब जा रहे हो, वो उसकी एक फीलिंग ही बहुत ज़्यादा अलग होती है, बहुत अलग शांति का एहसास होता है। और मे, मेरा तो हमेशा से जो मैं ट्रैवल भी कर रहा हूँ वो मेन इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं जितना नेचर बचा है जो हमने छोड़ रखा है, कम से कम मैं उसको एक्सपीरियंस कर सकूँ, है ना। तो मेरा और हर कोई अलग अलग, किसी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, जो प्रोफेशनल है बोलते हैं यार कहाँ फंस गया, जल्दी जल्दी निकलो, पहाड़ तक पहुँचो, क्लाइंब करें और वापस आएँ। कुछ लोग उसी जगह पर रहना चाहते हैं। मेरे को तो बड़ा अफसोस होता है जब मैं ऐसी जगह रह रहा हूँ और मुझे वापस आना पड़े, क्योंकि मेरे लिए बड़ा हार्ट ब्रेकिंग टाइप वो कहानी होती है, क्योंकि वो चीज़ें कहीं नहीं हैं। और और ऐसी जगह तो मैं पड़े रह सकता हूँ पूरे टाइम, मुझे मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये जगह। और वो जितनी भी, और मैंने देखा है जितना आप वा, वाइल्ड जगहों में जाओ ना, जितने ऐसी जगह में जाओ, it brings out the best in you. आपके अंदर के जो अच्छे ख्याल हैं ना, जो अच्छे भाव हैं, वो बाहर आते हैं। वहाँ पे आप वाइल्ड नहीं होते हो, आप वहाँ पे कमीने नहीं होते हो, आप वहाँ पे किसी का बुरा नहीं करना चाहते हो। मतलब वो जगह ही आपको बहुत अच्छा बनने के लिए इंस्पायर करती है। When you go back to nature invariably, आप सतपुड़ा के जंगलों में चले जाओ, आप हिमालय में चले जाओ, कहीं भी चले जाओ जहाँ आप अकेले हो, जहाँ आप नेचर के बीच में हो, वो हमेशा आपको इंस्पायर करती है अच्छा बनने के लिए, है ना, नेचर के साथ रहने के लिए। तो वो बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स वहाँ पे रहती हैं ऐसी जगहों पे।
आ, कुछ डेंजरस सिचुएशंस थे तब जब आप एक्सप्लोर कर रहे थे इंडिया को, कुछ डेंजरस सिचुएशन में फंसे एट ऑल?
यार अब मेरी डेंजर की डेफिनेशन थोड़ी सी, मतलब मेरे को वही लगता है कि जो मैंने किया उसमें लोग कहानियाँ सुनाने शुरू करें तो बहुत सारी कहानियाँ सुना सकते हैं, पर मेरी डेंजर की डेफिनेशन बहुत ज़्यादा डेंजरस है, तो अगर छोटी मोटी चीज़ें होती हैं तो मेरे को डेंजरस लगती नहीं है। तो मैं लकीली, मतलब मैं इतनी दुन अभी मैं इतना पूरा अफ्रीका साइकिल कर लिया, Australia, New Zealand, South East Asia में अकेले घुमा हूँ, कोई not a single bad experience. Africa का मैं बताऊंगा बाद में, बैड एक्सपीरियंस तो नहीं, पर जहाँ मैं फंस गया था कोई बुरा एक्सपीरियंस नहीं हुआ मुझे, कोई बुरे लोग नहीं मिले। <clears throat> किसी ने मेरी साइकिल से कोई गोप्रो सामने लगा रहता है, ड्रोन दिख रहा है लोगों को मेरे पास है, कैमरा भी पता है लोगों को मेरे पास है, लैपटॉप है गाड़ी साइकिल के अंदर, कभी कभी कुछ नहीं मेरे साथ एक भी चीज़ बुरी हुई। अब उसके कारण वो अपन बाद में डिस्कस करेंगे, वो मैं बताऊंगा, पर मतलब either I been very lucky और मेरा इंटरेक्शन है जैसा भी।
इंडिया में ना नक्सलाइट्स का एक फियर रहता है जब आप ऑफ रोडिंग कर रहे हो या जब आप किसी रैंडम इलाके में जा रहे हो।
हाँ हम्म
सच है ये होता है?
हाँ, मेरे को दो तीन मेरे दो तीन दोस्त थे जो नक्सलाइट एरिया से राइड करके गए थे, और मेरा एक दोस्त है जो नक्सलाइट एरिया में काम कर रहा है, वहाँ पे वो होम स्टेज और वो सारी चीज़ें बना रहा है। तो नक्सलाइट्स का यार आ, मतलब हमारा ऐसा परसेप्शन है कि हर किसी को मारते रहते हैं। उनको ये पता चले कि आप किसी तरह आर्मी या पैरामिलिट्री से संबंधित हो तो शायद आपको किडनैप कर लेंगे या जो करना है करेंगे, बट अदरवाइज नॉर्मल लोगों को कभी परेशान नहीं करते वो। शायद ही कभी कभी खबरों में आया हो कि नक्सलाइट्स ने किसी टूरिस्ट को पकड़ा और ठोक दिया, ये ऐसा ऐसा मेरी उसमें तो कुछ हुआ नहीं। और मेरे जो थोड़े बहुत दोस्त गए थे किसी को कोई बैड एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस <coughs> नहीं हुआ नक्सलाइट एरिया से निकलने में।
okay.
उनका फौज और सी आर पी मतलब जो पैरामिलिट्री फोर्स है उसके खिलाफ तो उनका है
जब आप इंडिया को एक्सप्लोर कर रहे थे तब आपको मार्शल आर्ट या special forces के स्किल्स यूज़ करने पड़े?
नहीं।
ऐसा कुछ नहीं हुआ?
इसका सबसे अच्छा फ़ायदा ये होता है कि ये, ये लोग जो होते हैं ना गुंडे मवाली टाइप के लोग, इनका भी थोड़ा सिक्स्थ सेंस ठीक रहता है, इनको पता रहता है कि किससे पंगा लेना है किससे नहीं लेना। And when you are confident it shows in your eyes, it shows in your body language, है ना। तो ये सामने वालों को पता चल जाता है कि पंगे लेने लायक बंदा है कि नहीं है, क्योंकि आप एक नॉर्मल साधारण बंदे को यार कोई चाकू दिखाते कोई दिखाते तो हिल जाता है, मतलब literally start shaking like this. खासकर कोई घर वाला साथ में तो और हालत ख़राब हो जाती है। अगर कोई ट्रेंड बंदा है, अगर किसी को उसको फ़र्क नहीं पड़ता चाकू तूने निकाल लिया है तो, मतलब मेरे को तो डर ये लगता है कि ये चाकू उसी को ना लग जाए। मेरा एटीट्यूड उल्टा है ना कि यार मेरे हाथ से कुछ उल्टा ना हो जाए, क्योंकि फंसूंगा तो मैं ही उसके बाद, साला सामने वाले को कुछ हो गया तो। तो वो कंट्रोल दूसरी तरफ से करना पड़ता है कि we have I have to defuse the situation ताकि मेरे हाथों से कुछ उल्टा नहीं हो जाए। पर वो कॉन्फिडेंस अगर आप में है तो आप मतलब वो चीज़ें पहले ही अवॉइड हो जाती हैं। तो ये इसीलिए हर किसी को सशक्त होना बहुत ज़रूरी है, अच्छाई को सशक्त होना बहुत ज़रूरी है, बुरे तो हैं।
<laughs> कुछ कुछ लोग शो ऑफ करने के लिए ऐसी चीज़ें कह देते हैं, पर special forces वेटरन सच कहते हैं। <laughs> तो मैं बस ये कहना चाहूँगा,
हाँ नहीं मतलब मैं इसीलिए मैं शो ऑफ मैं इसलिए बहुत सारी चीज़ें बोलता ही नहीं हूँ, क्योंकि लोग बोलेंगे यार ये शो ऑफ कर रहा है, पर मैं इसलिए
I feel कि यहाँ आपको कहना चाहिए ताकि लोग भारतीय सोल्जर्स के बारे में थोड़ा सा जाने।
हम्म
I feel कि यहाँ कहना, इस इस एनवायरनमेंट में कहना ठीक है।
हाँ फिर मेरे को ये भी लगता है यार, चल ठीक है छोड़, अच्छा
<laughs> बोल दो सर।
नहीं यार मेरे को ये लगता है कि देखो ना लाइक माइंडेड कंपनी में मैं ऐसी बातें बोलूँ ना, मैं सम, मैंने कई लोग देखे हैं एक्चुअली जो लोग सुन रहे हैं ना, मेरे को बहुत ज़्यादा लगता है कि जैसे अगर कोई मेरे को सोचता है कि मैं अच्छा बंदा हूँ, यार लोग आजकल ना बड़े रोल मॉडल्स ढूंढ रहे हैं, कहीं से इंस्पिरेशन ढूंढ रहे हैं, कहीं से कुछ हो जाए, तो मेरे को लगता है कि यार यहाँ बैठ के ना हवाबाजी नहीं करनी चाहिए लोगों को। तो कई लोगों को मैंने सुना है जो इतनी हवाबाजी करते हैं कि यार मतलब it becomes very cringy and I feel sorry for the people who are listening to them, क्योंकि यार वो तो सोच रहे हैं आप सब सच बोल रहे हो और है ना आपका उनमें आपका बहुत ज़्यादा फेथ है। तो यहाँ पे बैठ के जब आप बोल रहे हो तो एक जवाबदारी है आपके लिए कि आपने जो किया है वो आप सच सच बोलो, ताकि सामने वाले को पता चले एक्सटेंट ऑफ पॉसिबिलिटीज़। और हम गॉड नहीं है या कोई भी, मतलब मैं अपनी बारे में नहीं बात कर रहा, जो भी गुरु बने घूम रहे हैं या जो कोई भी मोटिवेशन टॉक्स दे रहे हैं, मैंने कई सारे मोटिवेशन मैं सुनता नहीं हूँ पर वो कहीं रील में कहीं ना कहीं से आ जाता है।
तो मेरे को ना एक ये बड़ा प्रॉब्लम होती है कि लोग सुनने की कोशिश कर रहे हैं और वो फ्रॉड लोगों को सुन रहे हैं। तो एक बहुत ही सिंपल सा पैरामीटर है, जब आप किसी को सुन रहे हो तो आप ये देखो कि उसने बी सी करने के अलावा ज़िंदगी में किया क्या है।
<laughs>
ठीक है, वो जो आपको बोल रहा है रिस्क लो रिस्क लो, हाँ हेवंस आ जाएंगे आपकी मदद करेंगे, भाई उसने क्या किया है? ऐसा कभी उसकी ज़िंदगी में हुआ है क्या कि उसने ज़िंदगी सब कुछ दांव पे लगा दिया और वो जो करना चाहता था वो किया और उसमें सक्सेसफुल हुआ? बहुत कम है ऐसे लोग, बातें करने वाले बहुत सारे हैं और लोग इस चक्कर में पड़ के वो कर देते हैं, उनकी ज़िंदगी भी झंड हो जाती है और मिलता उन्हें कुछ नहीं है।
ट्रू।
तो इसीलिए हाँ, मैं उतनी बातें बोलना चाहता हूँ जो मैंने एक्सपीरियंस करी हैं, बल्कि मैं आधी बोलता हूँ, ठीक है।
गुंडे मिले इंडिया में?
यार गुंडे नहीं मिले मेरे को लकीली, कहीं कुछ नहीं मिला मेरे को गुंडे वुंडे। यूपी बिहार से तो मैं जितनी तेज़ी से हो सकता था उतनी तेज़ी से निकल गया।
वहाँ डेंजर होता है।
<laughs> हाँ, वहाँ डेंजर होता है यार। वहाँ पे तो मेरे एक अफसर पेट्रोल डलवा रहे थे, उनकी वाइफ सामने बैठी थी और उनकी गाड़ी में पिस्टल रखी हुई थी, पर वो गलती से उतर गए, वो पेट्रोल टैंक के पास चले गए, वो देखने के लिए ना खड़े हो जाते हैं कि यार पेट्रोल डल के पैसे वैसे वहाँ वो करने के लिए। उनका वॉलेट, उनकी वाइफ का पर्स सामने डैशबोर्ड पे रखा था, विंडोज़ रोल डाउन थी और पेट्रोल पंप पे ही उसने खींचा, बाइक पे बैठ के वो दफ़ा हो गए वहाँ से। And you can't do anything. तो some places are notorious, so it's better to be cautious. हर जगह बॉन्ड नहीं बनने का है, वरना जहाँ पता है कि यार यहाँ हो सकता है कुछ गड़बड़ तो वहाँ किस लिए। हालांकि मैं बेगूसराय वेगूसराय जैसी जगहों में पेट्रोल पंप पे गाड़ी ला के सोया हूँ, पर मैं जाके पहले ही बता देता यार मैं यहाँ गाड़ी खड़ी कर रहा हूँ सो जाऊँ, क्योंकि मैं अपनी गाड़ी में ही सोता था। उन्होंने बोला हाँ सर सो जाओ, फिर बता भी देता था मैं फ़ौजी हूँ, ऐसा हूँ वैसा हूँ करके, तो उससे फ़र्क पड़ता उन चीज़ों से। तो इसीलिए टचवुड अभी तक तो ठीक ही रहा है।
<laughs> ओके, ये भारत के एक्सप्लोरेशन फेज में और कौन सी जगह देखी?
<laughs>
थार डेजर्ट देखी?
नहीं, मैं थार थार मतलब मैं वैसे गया था, जैसलमेर वगैरह गया था मैं।
ओके,
और पर यार जैसे मैंने दो साल में साठ हज़ार किलोमीटर गाड़ी चलाई, तो दिल्ली से मैं पूरा शुरू किया करता था, पूरा एल सी के साथ साथ ना रजौरी, पुंछ, वहाँ से सूरनकोट, फिर मुग़ल रोड जो कश्मीर वैली में जा रही है, शुपैया, वहाँ से तंगधार, कपवाड़ा, पूरा एल सी घूमते घूमते, फिर जोजिला पास क्रॉस करके लेह, सियाचिन, फिर सियाचिन से पूरा मतलब अरुणाचल तक, ऐसी दो ट्रिप मारी है मैंने।
क्यों पर?
वो यार मैं सोलर लाइट्स का बिज़नेस करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि दिल्ली विल्ली में मेरे को कुछ करना था नहीं। तो सारे फौजी कोर्समेट तब दो हज़ार चौदह वगैरह में मेरे जो कोर्समेट्स थे वो कमांड कर रहे थे, सारे कर्नल्स थे। ज़्यादातर जनरलों को मैं जानता था, क्योंकि जो कोर कमांडर वगैरह थे तब, क्योंकि क्योंकि बीइंग special forces हमारे जो लेवल ऑफ इंटरेक्शन है बहुत हाई रहता था, तो उन सबको मैं जानता था। तो मैंने सोचा यार उनको भी ज़रूरत थी, क्योंकि हमारे बंकरों में तब वही क्या कहते हैं रम की बोतल में बत्ती लगा के जलाया करते थे वो तब तक, क्योंकि जो बिल्कुल बैंग ऑन एल सी हो तो सामने ही है और जनरेटर आप चला नहीं सकते। तो वहाँ के लिए सोलर लाइट्स बहुत अच्छी थी। और प्लस जो मैं एक्सट्रीम रूरल इलाकों में जाता था, पहाड़ों में कई ऐसे गांव थे जहाँ पे लाइट ही नहीं है, तो ऐसे जगहों पे मैं जाया करता था। पर बिजनेस सेंस कुछ था ही नहीं यार, मतलब जितना पैसा था वो भी ख़त्म हो गया, मिला भी कुछ नहीं।
मतलब एज अ सेल्समैन आप जाते थे इन सम वेज।
हाँ, मतलब मैं अपना खुद ही मैंने कंपनी बनाई थी लाइटिंग हिमालयस करके। तो मेरा ऑब्जेक्ट, मेरा पर्पस था कि ऐसे रिमोट कॉर्नर्स ऑफ हिमालय को जाके मैं मतलब सोलर लाइट, मतलब सोलर सॉल्यूशंस प्रोवाइड करना, ऐसा मेरा, ऐसी ऑनरेबल थिंकिंग थी मेरी।
<laughs> तो गलती क्या थी इसमें?
<laughs> पर गलती यार कुछ है ही नहीं बिजनेस सेंस ऐसी, मतलब आइडिया तो बहुत ज़्यादा रोमांटिक था, पर रोमांटिक आइडिया और एग्जीक्यूशन में बहुत ज़्यादा अंतर है। तो आप में मतलब फ़ौज को लेके रोमांस तो बहुत लोगों में होता है, पर जैसे कई लोग फ़ौज ज्वाइन नहीं कर सकते, वो रोमांस तो है। तो ये आइडिया में रोमांस बहुत ज़्यादा था कि आप बहुत अच्छा कर रहे हो आप, क्योंकि मैं बहुत ऐसे इलाकों में गया हुआ हूँ जहाँ पे है ही नहीं, लोगों ने कभी लाइट ही नहीं देखी कि क्या होता है। तो वो जब सोलर लाइट देखते थे तो आश्चर्य से बटन दबा के ऑफ ऑन ऑफ ऑन ही करते रहते थे देख के कि क्या हो रहा है, क्योंकि वो तो रोज़ आग जलाते थे।
वहाँ मेंटालिटी क्या होती है लोगों की?
बहुत अच्छी है। जैसे आप शहर से बाहर निकलो, थोड़ा दूर जाना शुरू करो, you will find the best of human beings. और इसीलिए मैं जब साइकिलिंग करता हूँ तो मैं कभी शहरों में, बहुत कम शहरों में जाता हूँ, मैं हमेशा एक्सट्रीमली रिमोट जगहों में जाता हूँ। और अनफॉर्चुनेटली हम दुनिया को केवल एक शहरी की नज़र से देखते हैं, है ना। दुनिया तो बाहर बहुत बड़ी है और बहुत अलग है और बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं बहुत। तो लोगों का ये जो कॉमन बात लोग बोलते रहते हैं, नेवर ट्रस्ट अ स्ट्रेंजर, जो मुझे सबसे बकवास बात लगती है। कोई मेरे से बोलता है कि एक चीज़ कोई चेंज करनी है तो हमेशा से बोलता हूँ ऑलवेज ट्रस्ट अ स्ट्रेंजर, क्योंकि if you don't trust a stranger, या आप नए लोगों से फिर कैसे मिलोगे, आपको कैसे नई सोच मिलेगी, कैसे आपकी ग्रोथ होगी, हो ही नहीं सकती।
Never trust a stranger in a city शायद।
हाँ, नेवर। मतलब मेरे को यहाँ पे भी कोई ऐसे बुरे लोग मेरे को नहीं। अभी मैं गोवा से आ रहा था, मैं एक महीने कुछ वहाँ लिखने की कोशिश कर रहा था, तो एयरपोर्ट पे कुछ मैं सामान सामान दे रहा था, तो वॉलेट निकाला मैंने, अपना I card निकाला, मैंने ऐसे ही रख दिया अपने सूटकेस के ऊपर ना, और मैं आगे चला गया। तो पीछे से एक बंदा था, उसने मेरे को बुलाया, उसने मेरा वॉलेट और I card पकड़ के रखा हुआ था। उसने बोला यार भाई साहब ऐसा मत किया करो, कोई भी उठा के चला जाएगा, अच्छी जगह नहीं। मैंने बोला यार तू तो अच्छा बंदा है, तूने तो उठाया, तू मेरे को वापस ही दे रहा है, है ना। तो हो सकता है बुरा हो, ठीक है, कॉशियस होना ठीक है, पर लकीली मेरे को मेरे को तो यार इतने अच्छे बंदे मिले। मेरी बीवी का पर्स किसी ने चोरी कर लिया था, गई वो, मतलब उसके बैग की ज़िप खुली हुई थी, उसमें से किसी ने पर्स निकाल लिया और सब कुछ गायब। फिर अगले दिन मेरे को फ़ोन आया कि आपका कोई पर्स गिर गया था कहीं पे, मतलब आपका मेरे को ए टी एम कार्ड और ड्राइविंग, मतलब सब कुछ था उसमें, ड्राइविंग लाइसेंस और सारा कुछ था। तो to cut a long story short, उस बंदे को बाज़ार में तीन कार्ड पड़े हुए मिले, एक ड्राइविंग लाइसेंस और दो ए टी एम कार्ड। तो एक बैंक में गया, उसने बोला अरे ए टी एम कार्ड है, इसका मेरे को डिटेल्स बता दो, किसी का गिर गया। बोला हम ऐसे पर्सनल डिटेल्स नहीं देते हैं किसी को, तो आप। फिर वो दूसरे बैंक में गया, उससे पर्सनल डिटेल्स मांगे, उसने एड्रेस वगैरह बताया, फिर उसने फ़ोन नंबर मांगा, उसने फिर उसने फ़ोन किया कि मैडम ये आपके कार्ड्स थे गिर गए हैं, मैं यहाँ पे हूँ, आप प्लीज़ आके ले लो। और मैंने उसको पैसे देने की कोशिश करी, उसने वो भी नहीं लिया। मतलब इतने अच्छे लोग भी हैं यार, हम मैं, मैं नहीं करूँगा ऐसे काम। मेरे को तो अपने से बेहतर दस हज़ार लोग मिले हैं यार, इतने अच्छे अच्छे लोग मिले हैं कि I could not believe it कि इतने अच्छे लोग भी हो सकते हैं। और मैं जानता हूँ मैं इतना अच्छा नहीं हूँ।
तो मेरा तो पूरा फेथ है यार, बहुत समहाउ मतलब उस चीज़ को बाहर निकालना एक चैलेंज है, क्योंकि बुराई इतनी बुरी तरह फैलती है ना।
पर आपने टेररिस्ट का सामना भी किया है,
तो टेररिस्ट का सामना किया है, हाँ, मतलब बुरे लोग भी हैं। अब यार टेररिस्ट, अब लोगों के बातें अच्छी नहीं लगेंगी, पर यार वो जिस तरीके के हाइड आउट्स में रहते हैं <clears throat> जो हम देखनी ढूंढना भी मुश्किल है। अगर आपको पता नहीं कि एग्जैक्ट हाइड आउट कहाँ है, आप उस हाइड आउट के ऊपर पंद्रह बार चल लोगे और आपको पता नहीं चलेगा कि वहाँ पे हाइड आउट है। इतना अच्छे हाइड आउट्स बनाते हैं ये टेररिस्ट जंगलों में, जहाँ पे वो अंदर ही रह रहे हैं, मतलब उनकी लिविंग कंडीशंस बहुत टफ है। I am not glorifying them या जैसे भी है, तो हाँ मारे हैं, चलो इस बारे में ज़्यादा मैं बोलूँगा नहीं। हम मारे हैं क्योंकि वो जॉब है हमारा, वो तो ठीक है, आपको ख़त्म करना है किन्हीं चीज़ों को तो वो तो करना है। पर शहरों में क्योंकि शायद ग्रीड इतनी ज़्यादा है, है ना, सर्वाइवल आपका दांव पे लगा हुआ है शहरों में, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, विश्वास बिल्कुल ख़त्म है, कोऑपरेशन बिल्कुल नहीं है, किसी के पास एक्स्ट्रा है वो किसी को दे दे। पुरानी ट्राइबल सोसाइटी में कभी खाना रखते नहीं थे, जो आपका एक्स्ट्रा बच गया वो खा घर में रखा रहता था, और it was used to be कि आप कोई भी आके खा के उसको जा सकता है, कुछ भी ऐसी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं होती थी। अभी भी हिमाचल के गाँव में, अभी का मेरे को पता नहीं, पर हम लोग एक्सरसाइज वगैरह करने जाते थे, जैसे किसी गाँव में घर बनना है तो मिस्त्री आता था, बाकी जो लेबर होती थी सारे गाँव वाले होते थे, जिसका घर बन रहा है वो केवल खाना खिलाया करता था बस, कोई लेबर की कोई पैसे दे रहा है कुछ कर रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता था। हर कोई हर किसी की मदद किया करता था, और ऐसे एक हेल्दी सोसाइटी रहती है।
टेररिस्ट के आसपास कैसी वाइब फील होती है? क्योंकि उनके खुद के थॉट्स अननोइंगली ईवल है, अननोइंगली ईवल। उन्हें लगता है कि वो सही कर रहे हैं, बट एक्चुअली डेथ को फैला रहे हैं, सफरिंग को फैला रहे हैं।
हाँ बिल्कुल।
तो उनके आसपास कैसी वाइब होती है?
तो हमारा जो आपसी का सामना होता है, और खुदा ना करे कि जिंदा जिंदा टाइप में, मतलब कुछ टेररिस्ट को पकड़ लेते हैं वो तो अलग बात है, पर जो एनकाउंटर होते हैं तो केवल मारने के लिए होते हैं। पर आप जैसे कुछ गाँवों में जाते हैं जो टेररिस्ट इन्फेस्टेड हैं, उनमें तो मतलब लिटरली जो बहुत बुरा फेस था मिलिटेंसी का दो हज़ार एक में आ, और लेट नाइन्टीज़ वगैरह में और दो हज़ार आठ तक, तब तो मतलब कई विलेजेस इतने इन्फेस्टेड थे। Sopore was no flying zone, Sopore city है वो इतना टेररिस्ट इन्फेस्टेड था कि वहाँ आर्मी नहीं घुसा करती थी, उस वो नो फ्लाइंग जोन था, उसके ऊपर से हेलीकॉप्टर्स वगैरह भी नहीं फ्लाई करते थे, क्योंकि उनका इतना दबदबा था तब। अब तो बहुत, अब तो चीज़ें बिल्कुल कंट्रोल में है यार, अब तो बहुत ज़्यादा चीज़ें अच्छी हो गई हैं, क्योंकि लगातार हमारे ऑपरेशंस इतने ज़बरदस्त रहे हैं, हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी भी बहुत स्ट्रॉन्ग हैंडेड है अभी, we are taking no nonsense, तो अभी तो चीज़ें बहुत ज़्यादा कंट्रोल में हैं।
उस सोपोर को कैसे क्लीन अप किया?
वो बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ था एक, उसमें आ, मैक मैक भी यूज़ हुई थी, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री, वो बहुत पहले हुआ था। तो उसमें फिर पूरी फ़ौज घुसी थी, फिर उसको क्लियर किया था सोपोर को, बहुत बड़ा ऑपरेशन था वो, मतलब बहुत भारी मात्रा में फ़ौज घुसी थी अंदर।
पूरी फौज घुसी थी।
और मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री वो जो होते हैं ना, आर्मर्ड होते हैं, और इन्फेंट्री के बीच में एक मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री होती है जिसमें इन्फेंट्री वाले आर्मर्ड व्हीकल के अंदर बैठ के जाते हैं।
तो ऐसे करके फिर उसको क्लियर किया था। पर वो हमेशा से हॉटबेड रहा है, कुछ जगह होती हैं जो हॉटबेड रहती हैं।
ये लेमन्स लैंग्वेज में समझा दो, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री।
हाँ, जैसे आर्मर्ड तो टैंक्स में बहुत तेज़ी से निकल जाते हैं आगे और उसके पीछे इन्फेंट्री होती है, तो हमेशा से फौज में मतलब धीरे धीरे, क्योंकि वॉरफेयर इतना मैं तेज़ी से वो हो रहा था, तो इन्फेंट्री को कैचअप करने में प्रॉब्लम रहती थी।
इन्फेंट्री होती क्या है?
पैदल सेना है ना, जितनी भी ये जो बटालियनें हैं, गार्ड्स हैं, बिहार है, राजपूत, गोरखा, सब पैदल सेना है ये। तो आर्मर्ड वालों के पीछे इन्फेंट्री आती है, क्योंकि पहले आर्मर्ड वाले जाते हैं टैंक से सारी, पहले तो एयरक्राफ्ट से चीज़ों को ख़त्म किया जाता है, फिर आर्टिलरी फायर शुरू होता है, आर्टिलरी से आप टारगेट को और सॉफ्ट करते हो, उसके बाद आर्मर्ड जाता है वो और चीज़ों को मतलब it holds the ground, उसके पीछे इन्फेंट्री आती है। तो आर्मर्ड के टैंक्स तो तेज़ी से चले जाते हैं, पर इन्फेंट्री को टाइम लगता है पहुँचने में। मतलब ऐसा नहीं कि वो पैदल ही जा रहे हैं, उनके पास गाड़ियाँ हैं, पर तो वो हमेशा से एक गैप रहता था, तो उसके लिए इन्फेंट्री मैकेनाइज मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री फिर it came into being.
Mechanised मतलब क्या?
हाँ, तो ये बी एम पीज़ होती हैं, उसमें बी एम पीज़ मतलब armoured protected infantry carrying vehicles type होते हैं। वो टैंक नहीं, मतलब टैंक जैसे दिखते हैं पर वो अंदर से खाली होते हैं, जीप नहीं, वो टैंक जैसे ही दिखते हैं, उसके वैसी जैसे टैंक के टायर्स होते हैं वो चेन वैसे ही रहते हैं, पर वो अंदर से खाली होते हैं, उसके अंदर छः या बारह मतलब इन्फेंट्री मैन बैठ सकते हैं अंदर, और उसके ऊपर एक छोटी सी गन होती है।
तगड़ी जीप होती है।
टैंक की तो बड़ी गन होती है, टैंक में तीन ही लोग होते हैं, इसके अंदर इन्फेंट्री वाले जा सकते हैं, एक सेक्शन जा सकता है, तो वो बिल्कुल आर्मर्ड के पीछे पीछे इन्फेंट्री आगे जा सकती है। तो वो उसको स्मॉल आर्म फायर से फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो बुलेट प्रूफ है, वो पूरी आर्मर्ड प्लेटेड है वो गाड़ियाँ, वो मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री, तो उसको यूज़ करके। और
पर कैसे पता था कि ये टेररिस्ट है और ये टेररिस्ट नहीं है?
यार वो इन्फॉर्मेशन नेटवर्क तो फौज का तगड़ा है, वो तो पता चल जाता है। मत वहाँ पे तो फ्लश आउट करना था टेररिस्ट को, अपनी आर्मी की सुप्रीमेसी बनानी थी, दोबारा से एस्टेब्लिश करनी थी। तो over a period of time यार, मतलब फौज will take time but it will achieve what it wants to achieve, वो तो पक्की बात है। अब तब यार शुरू में बहुत फ्लक्स में थी ना सिचुएशन कश्मीर में, कश्मीर में बहुत अप डाउन अप डाउन हुआ है सिचुएशंस में। बेसिकली बहुत कुछ डिपेंड करता था कि वहाँ की गवर्नमेंट कैसे हैंडल कर रही है। अगर काफ़ी सारी, तो मैं ज़्यादा पॉलिटिकल और उन चीज़ों में नहीं बोलूँगा, कई सारी गवर्नमेंट बहुत सपोर्टिव थी, सारा पैसा जो सेंट्रल गवर्नमेंट का वहाँ जा रहा था तो that was the money that was funding all the terrorist organisations, तो उन पर कुछ होता ही नहीं था, एनकाउंटर होने मुश्किल हो गए थे, पैसा उनके पास दुनिया भर का जा रहा था, रिक्रूटमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा था क्योंकि they could able to pay local people to join, उनको भी तो पैसे चाहिए ना, तो इसलिए बहुत ज़्यादा चीज़ें वो हो गई थी।
ये दो हज़ार एक की बात है।
ये शायद ये उसके भी पहले हुआ था सोपोर का, क्योंकि शुरू में तो पता ही नहीं था ना यार हो क्या रहा है, तो बिल्कुल भर भर के मिलिटेंट आया करते थे बाहर से, बहुत ज़्यादा आया करते थे। अब तो बिल्कुल ही चीज़ें फ्लिप हैं। अब तो अब तो मेरे दोस्त लोग जो वहाँ पे बताते हैं phenomenal changes are taking place, क्योंकि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ बहुत स्ट्रांग हैं और मतलब they are taking no shit now, तो इसीलिए।
जब आप कश्मीर में ट्रैवल कर रहे थे पोस्ट मिलिट्री, डर लगा कभी?
हम्म
कभी नहीं?
यार मैं वहाँ पे वैसे ही इतना घुमा हुआ था और सिविलियन ड्रेस में हम लोग पहले घुमा करते थे। हम तो, मैं वही बता रहा हूँ ना, when you are asking for photograph, मेरे पास फौजी ड्रेस का फोटोग्राफी नहीं था यार, मतलब क्या दूँ, क्योंकि हमने कभी फौजी ड्रेस पहनी नहीं, ना फौज के पहले पहनी ना फौज के बाद पहनी। फौज में भी हम ऐसी रहा करते थे, दाढ़ी और बहुत ज़्यादा बड़ी हुआ करती थी, तो कभी ऐसा। और मैं वहाँ डिक्लेयर ही नहीं करता था, मैं तो नॉर्मल धर्मशालाओं में कहीं पे भी जाके रुक जाता था और कभी नहीं बताता था कि मैं फ़ौजी हूँ।
कश्मीर, हिमाचल और उत्तराखंड में फ़र्क क्या होता है तीनों में?
यार बहुत ज़्यादा वाइब का अंतर है यार, बहुत ज़्यादा अंतर है। ओ you can make out, मतलब अगर तू मेरे को कहीं पहाड़ों में कहीं पे छोड़ देगा तो मैं शायद कुछ घंटे में पता लगा लूँगा कि मतलब जैसे मेरे को ब्लाइंड फोल्ड करके छोड़ दिया है कि कहाँ पे हूँ, कि वो कश्मीर है कि हिमाचल है कि गढ़वाल है, पता नहीं। मेरे को लगता है क्योंकि मैंने तीनों जगह बहुत ज़्यादा टाइम बिताया है।
फ़र्क क्या होता है?
यार कल्चर बहुत अलग है,
अच्छा, लोगों के थ्रू आपको पता।
लोग नहीं, लोगों के थ्रू, और वेजिटेशन भी बहुत अलग है, पहाड़ों का स्ट्रक्चर बहुत अलग है। कश्मीर में बहुत देवदार के पेड़ और जो पाइन के वो थोड़े अलग किस्म के हैं, हिमाचल बहुत अलग है, गढ़वाल का थोड़ा और बहुत ही खड़े पहाड़ हैं, गढ़वाल के कच्चे पहाड़ हैं। और हाँ मतलब इस तरीके से, बट you बहुत वाइब का डिफरेंस। हिमाचल तो बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स्ड और उस टाइप की घूमने की जगह बनी हुई है। गढ़वाल में ज़्यादा ही मतलब सारे बड़े धाम हमारे जो बड़े बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री सब गढ़वाल में। और वहाँ पे टूरिज़्म के इतने बड़े सेंटर नहीं बन पाए क्योंकि वो केवल एक अलकनंदा वैली के साथ साथ पूरा गढ़वाल है, बाकी बहुत स्टीप पहाड़ हैं गढ़वाल के, तो वहाँ पे ज़्यादा शहर नहीं बस पाए, केवल इसी के साथ साथ हैं। श्रीनगर ही एक बड़ा श्रीनगर है गढ़वाल में, देहरादून के बाद जो सबसे बड़ा शहर है। हिमाचल के तो यार बिल्कुल हिप्पी वाइब है, ठीक है, वहाँ चल रहे हैं, मज़े चल रहे हैं।
<laughs>
Kashmir is Kashmir is different यार, बहुत बहुत सुंदर है क्योंकि वहाँ की वैलीज बहुत सुंदर है, वहाँ के प्लेन्स, बोर्ड बंगस, लोकट बंगस करके लोग अभी जाते नहीं है, कम जाते हैं यार, इतना सुंदर है, मतलब पहाड़ों के बीच में massive plains, lush green lawns, मतलब नेचर का बिल्कुल नेचुरल वो गोल्फ कोर्स टाइप लगता है, मतलब इतना। और ऊपर से आप बर्फ़ की पहाड़ी से नीचे उतरे और सीधे you come down to Lokot Bangas, Board Bangas, और ऐसी कई सारी जगह हैं, बहुत सुंदर लेक्स हैं ऊपर कश्मीर में, मतलब it's phenomenally beautiful, बहुत सुंदर है। और अब तो बहुत अब आसान है जाना और घूमना, it's very safe now.
आ, ये मैं हर special forces वेट से पूछता हूँ, special forces के टेन्योर के दौरान जब आप ऑपरेशंस के लिए जाते थे, सबसे क्रेजी खाना आपने क्या खाया जंगल में या माउंटेन्स में?
यार वो ना स्थिति तब पड़ती है जब when you are not well prepared, है ना।
Okay okay.
ये सब प्रोग्रामों वगैरह में बहुत सारी चीज़ें दिखाते हैं ऐसी कि यार आपने सांप पकड़ा, उसको छीला। हमने ट्रेनिंग में सब खाया है, हमने कुत्ता भी खाया है, हमने सांप भी खाया है, और वहाँ अफ्रीका जाके मैंने मगरमच्छ भी खा लिया, ऑस्ट्रेलिया में मैंने कंगारू भी खा लिया, ठीक है, तो मैंने तो कुछ नहीं छोड़ा। तो ये ट्रेनिंग में हम सब खाते हैं, कभी कभी बंदर भी खाने पड़ते हैं, ठीक है, तो वो सब खाया है। पर ऑपरेशंस में ऐसा नहीं होता, क्योंकि ऑपरेशंस में आप ऑपरेशन करो, अगर आपको खाना खाने के लिए ये संघर्ष करना पड़े तो मतलब your planning is very bad.
पर ट्रेनिंग में कुत्ते और बंदर क्यों खाने पड़ते हैं?
ताकि तुम मना नहीं करो। बंदर उतना नहीं खिलाते क्योंकि उसके फिर रिलीजियस वो भी हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग थोड़ा रिलीजियस मानते हैं बंदरों को। पर कभी कभी जैसे कोई बंदर गलती से कुछ हो गया तो कभी खिला देते हैं बंदर का मीट या ऐसा कुछ। कुत्ते का तो खिलाते खिलाते हैं कि आप किसी चीज़ को मना ना करो, पर सिचुएशन ऐसी आ सकती है ना। हम तो चलो वेल प्लान तरीके से जा रहे हैं, पर ऐसी सिचुएशन आ सकती है कि आपको कुछ मार के खाना पड़े। In worst of worst of scenarios, though I don't know ऐसा कभी होएगा, पर हाँ खाना पड़ेगा आपको कुत्ता। सांप भी हमने खाया है, सांप तो बहुत टेस्टी होता है,
कैसा टेस्ट होता है?
वो पता नहीं मछली के जैसे ही लगता है थोड़ा बहुत, मतलब काफ़ी सॉफ्ट मीट होती है सांप की। कुत्ते का तो यार आप ऐसे ही खा लेते हो कि यार जैसे मीट छोड़ो तो दिया है इतना सारा खाना है तो you just gulp it down, you are not too bothered about the taste.
सबसे अनकंफर्टेबल मीट कौन सी लगी?
अभी मैं गया था नमीबिया में, जब साइकिल कर रहा था तो यार नमीबिया में, नमीबिया is again phenomenal, मतलब वो तो बिल्कुल ही विल्डरनेस है नमीबिया तो, it's just desert, कुछ नहीं है वहाँ पे, कोई रोड नहीं है, कुछ नहीं है, जस्ट डर्ट ट्रैक्स। तो वहाँ खाने के बड़ा कष्ट था, तो वहाँ पे ना ये साउथ अफ्रीकन्स खाते हैं एक बिल्टोंग और ड्रोवियर, ड्रोवियर बोलते हैं इसको, dried meat, it's absolute shit.
क्या होता है?
तो उसको मीट को सुखा देते हैं ये लोग, तो ख़राब नहीं होती। तो बिल्टोंग तो जो है वो बहुत हार्ड मीट है और नॉर्मल मीट है, और जो ड्रोवियर होते हैं उसमें वो लोग ना कुछ स्पाइसेस वगैरह मिक्स कर देते हैं, तो ऐसी स्टिक्स आती हैं ड्रोवियर की, तो वो मैं ले लेता, ख़राब ही नहीं होती वो। तो मैं खाता था वही लंच उस, उसी से करता था वो, जबकि मैं बीफ बिल्कुल नहीं खाता हूँ, मतलब I am basically vegetarian. बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तो मैं कभी महीने में कोई दोस्त यार दोस्त आया कुछ आया तो मैंने कभी चिकन खा लूँगा, अदरवाइज़ मैं वेजिटेरियन हूँ। पर अगर सिचुएशन है तो मैं फिर कुछ भी खा लूँगा। तो मेरा हर दिन का ये हुआ करता था meal for two months South Namibia, और जब मैं साउथ अफ्रीका साइकिल कर रहा था। पर जैसे ही मैं, जब मेरी ट्रिप ख़त्म हुई, मैं केप अगलास पहुंचा, तो जो लोएस्ट ट्रिप है उसके जस्ट मैंने दो दिन पहले ही फ्रेश बैच खरीदा था ड्रोवियोर का, और मतलब तब तक मैं ना सिक हो गया था थोड़ा सा उसकी स्मेल से, और वो पर ज़रूरत थी तो मैं खा रहा था। पर जैसे ही मैं वहाँ पहुँचा अगलास, क्योंकि वहाँ पे फ्रेश खाना अवेलेबल था, सब कुछ था, तो मैंने सोचा मैं रात को चावल बना लूँगा, अभी मैं ये खा लेता हूँ ड्रोवियोर। तो मैंने जैसे ही खाया ना, मतलब मेरी बॉडी जस्ट रिवर्स्ड की यार अब बस भैया बहुत हो गया, अब बिल्कुल ही, मतलब I was about to vomit, बिल्कुल ही मेरी बॉडी ने रिजेक्ट कर दिया उसको। तो मैंने अपने वहाँ पे जो लोग थे उनको दे दिया, उनके लिए तो डेलिकेसी थी। तो जब तक मतलब मेरी बॉडी का भी ऐसी था कि जब तक ज़रूरत थी body tolerated, but after that when other things were available उसने बोला नहीं <laughs> अभी और नहीं, let's have normal दाल चावल। मैं तो यार जैसे मैं रम वगैरह नहीं पीता, तो मेरी ना एक मैंने प्रोसेस डेवलप कर रखा है एक टेस्टलेस तरीके से कैसे खाना और पीना है।
<laughs>
तो जब मैंने फ़ौज ज्वाइन करी तो मैं इन्फेंट्री बटालियन में गया था। तो वहाँ शुरू में बड़ा पिलाने का कल्चर होता है, पिलाई जाओ पिला जाओ। यार हम मैं तो बिल्कुल नहीं पीता हूँ, मतलब तब तो बिल्कुल ही नहीं पीता था, अभी तो मैं सोशल ड्रिंकिंग करता हूँ, और वो भी रम। तो अब वहाँ पे मैचोनेस की डेफिनेशन होती है, भाई साहब आप कितनी दारू पी रहे हो क्या। पुराने ज़माने में, अब तो चीज़ें बदल गई हैं, अब ऐसा कुछ नहीं होता। But I just can't handle the smell of rum यार। तो वो आप सांस रोक के मैं उसको पी जाता था, और फिर मुंह से अगर सांस छोड़ो तो ज़रा सा भी टेस्ट नहीं आता। ये एक टेक्निक है। तो कितनी रम पिला दो, बाहर जाके वॉमिट कर दो, फिर आके पी लो, तो चल जाता है काम। मेरे को ज़रा सा भी टेस्ट नहीं आता।
खाना क्या रहता है ऑपरेशन के दौरान?
खाना यार, हम हिंदुस्तानी फ़ौज हैं, हम लेके जाते हैं पूड़ी और आलू की सब्जी, ठीक है, और इमरजेंसी राशन में हमारे होते हैं शक्कर पारे, तो यही चलता है। और आ, कोई ऑपरेशन, बहुत ही कम ऑपरेशन होते हैं जो तीन दिन से ज़्यादा चलें, तीन दिन से ज़्यादा काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन को बहुत कम चलते हैं तीन दिन से ज़्यादा, और ख़ासकर जंगलों में। अगर आपका ऑपरेशन चल रहा है बिल्टअप एरिया में तो वहाँ पे तो पूरी सप्लाई आती रहती है, क्योंकि जैसे आपने घर को कॉर्डन कर रखा है, टेररिस्ट अंदर फंसे हुए हैं और अंदर सिविलियंस भी हैं, तो कई बार ऑपरेशन लंबा खिंच जाता है क्योंकि हॉस्टेजेस हैं अंदर, है ना। तो वहाँ पे खाने पीने की इतनी प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि वहाँ बटालियन, मतलब वहाँ जो कंपनी हेडक्वार्टर है या आर आर की कंपनी है, वहाँ से कुछ ना कुछ खाने का आता रहता है। वैसे वहाँ पे भी ऑपरेशन तीन दिन में ऐसा बहुत ही कम है जो खींचते हैं, वो बहुत ही ऐसी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन कमी हुई है, बाकी अदरवाइज़ तो अब तो ड्रिल्स बहुत सेट हो गई हैं यार आर्मी की।
Do फौजीज care about food operations के दौरान?
ना ना यार, you can't you can't care about food.
बिल्कुल नहीं।
वो तो मतलब क्यों स्टैंडर्ड राशन है वही खा रहे हैं। एम आर ईज भी होती है फौज में, मील्स रेडी टू ईट, पर जनरली वो उसका हलवा वलवा ही अच्छा होता है। उसमें हेक्सामाइड टैबलेट होती है वो जो आग जला के गर्म करने के लिए ना, उसमें आप कर सकते हो, वो खाना भी रहता है, वो भी खाते हैं। फिर एम आर ईज बहुत सारी आने लगी हैं आजकल, तो बाज़ार में बहुत सारी आने लगी हैं कि आप पैकेट खोलो और खा लो टाइप्स में। तो अभी शायद हम, मेरे को तो यार अब छोड़े हुए भी बहुत टाइम हो गया, दो हज़ार ग्यारह में मैंने फ़ौज छोड़ी थी, तो अब तो आप things have improved a lot ration वगैरह को लेके, पहले तो बहुत बुरी थी।
टैबलेट कौन सी है?
हेक्सामाइड बोलते हैं शायद वो, ऐसे उसमें आग लगाओ गर्म करने के लिए ना, खाने को गर्म करने के लिए भी उसमें होता है एक छोटा सा ऐसे स्टोव टाइप का होता है, उसमें टैबलेट रख के आप खाने को गर्म कर लो बजाय ठंडा खाना खाने के।
मतलब आग जलाने के लिए एक टैबलेट।
हाँ जी, आग जलाने के लिए।
डैम, ओके।
हम्म
आ, इसलिए special forces podcast बेस्ट होते हैं। <laughs> Coming back to your travel sir, तो आप कह रहे थे कि uh, पहाड़ों को एक्सप्लोर किया था उस फेज में, उसके बाद क्या
हम्म हम्म यार उसके बाद पैसे ख़त्म हो गए, ये मैंने पिछली बार बताया था। तो घर वर बेचा मैंने, गाड़ी पे मुंबई आया मैं तब एक कम काम करने के लिए थोड़े टाइम पर, वो कुछ जमा नहीं क्योंकि है ही नहीं अंदर उस तरीके का कुछ काम करने का। पर मुम
क्या ट्राई किया मुंबई में?
मैं सिक्योरिटी वक्योरिटी में ही था, nothing to gloat about, it was very boring thing. और वैसे ही एटीट्यूड मेरा थोड़ा, मतलब if you are my boss then you have to be intellectually superior than me, which is just not a possibility, है ना। तो <laughs> <laughs> तो वो खैर ठीक है, हवाबाजी थोड़ी सी ज़रूरी है ना तो। <laughs> तो यार वो मैं फ़ौज से निकल के दोबारा दकियानुसी फ़ौजियों के माहौल में तो घुसना नहीं चाहता था, तो वो मेरे बहुत जल्दी इश्यूज शुरू हो जाते हैं।
<laughs>
फ़ौज में इश्यूज ख़त्म नहीं हो रहे थे, बाहर तो बाहर तो सवाल ही नहीं पैदा होता। तो खैर वो it was a wrong place for me, wrong wrong guy for the wrong job. तो ठीक है, वो छः सात महीने मैंने नौकरी वोकरी छोड़ दी। पर मुंबई का यही था कि मतलब जो मुंबई मुंबई की जो खासियत है वो यहाँ के लोग हैं। मतलब मेरे को इतने गज़ब गज़ब के लोग मिले यहाँ पे, और एक साल के अंदर ही मेरी इतनी तगड़ी दोस्तियाँ हुई बहुत अच्छे अच्छे लोगों से, और उसके कारण ही मेरा ये प्लान फ्रक्टिफाई हुआ जो मैं राउंड the world cycle करना चाहता था।
गजब लोग मतलब इंटेलेक्चुअल लोग,
हाँ, मतलब मेरे लाइक माइंडेड और इंटेलेक्चुअल भी और interesting people. I always try and interact with people from different walks of life. जो तो मेरे जो दोस्त हैं वो आर्किटेक्ट भी हैं, वो आर्टिस्ट भी हैं, वो म्यूजिशियंस भी हैं, वो साइंटिस्ट भी हैं, फोटोग्राफर भी हैं। तो मेरा जो रेंज ऑफ फ्रेंड्स है वो बहुत एक्लेक्टिक है, और वो मेरे को बहुत ज़्यादा ज़रूरी लगता है। फौजियों का क्या होता है यार, वो अपने कोकून में रहते हैं per force, even if they want to break that cocoon they can not. तो उनके पास ना over a period of time बातें करने के टॉपिक्स बहुत कम हो जाते हैं और उनके इंटरेस्ट बहुत कम बचते हैं। तो वो जहाँ पुराने, इसीलिए वो बड़े स्टीरियोटाइप फौज में भी दिखाते हैं, बस फौज की अपनी किस्से कहानियाँ सुनाते रहेंगे टाइप्स में, जो असली में भी कई बार हो जाता है ऐसा कि क्योंकि this that is all that they have seen and it had been a rich life, तो ठीक है। पर फिर dance, music, architecture, other finer things in life, उसके बारे में काफ़ी ज़्यादा ब्लैंकनेस रहती है और मेरे को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है।
जैसे कि yeti.
हाँ, मतलब वो भी देखो फौज का पूरा ग्रुप निकल रहा था, किसी ने कुछ किया भी नहीं, बट क्योंकि मैंने इतना पढ़ा था, मेरे को पता था कि क्या है और वो that it can be a very very big thing.
<laughs>
तो the more you read, the more you observe, the more you see things, the more you want to seek, है ना, the more opportunities you create for yourself.
हमें येटीज के बारे में बात करना चाहिए थोड़ा सा।
यार कुछ नया हुआ नहीं उसके बाद, मतलब मैं मेरे प्लान है अभी कुछ करने के, क्योंकि अभी मैं इंडिया में हूँ दो तीन साल, तो मैं सोच रहा हूँ कुछ करने का उस पर सीरियसली।
एक्सपीडिशन,
हाँ, कुछ दोबारा जाके एक्सप्लोर करना या कुछ ढूंढना, क्योंकि वो बहुत एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, समहाउ उसको सबने छोड़ दिया है।
अब सेम जगह जाओगे,
हाँ, प्लान तो है, कुछ चल रहा है मेरे दिमाग में, क्योंकि अभी for my parents are ageing now, तो अभी घर इंडिया में कोई है नहीं, तो I am here for दो तीन साल में हूँ या शायद ज़्यादा। तो कुछ अभी मेरे को करना है साइकिलिंग के अलावा, तो जितनी भी चीज़ें मैंने इकट्ठी करके रखी हुई हैं उनका <laughs> सब कुछ मिला के कुछ सीरियस काम करने की सोच रहा हूँ अभी मैं।
इस पे एक शो बनना चाहिए।
हाँ बिल्कुल यार, ये तो काफ़ी मतलब हुआ था, पर फाइनेंसिंग नहीं हो पाई इसकी। एक काफ़ी ग्रैंड लेवल पे हमने प्लान किया था कि जहाँ पे भी yeti की साइटिंग्स हुई हैं अभी तक, भूटान से लेके फिर नेपाल, फिर इंडियन हिमालयस, जहाँ तक भी, और जितने लोगों ने अभी तक रिसर्च करी है, क्या क्या देखा, क्या क्या नहीं देखा, क्या क्या कहानियाँ हैं, क्या क्या फोकलोर हैं और कहाँ पे साइट हो सकते हैं। और फिर एक फाइनली ये सब कुछ करने के बाद उस जगह जाके पूरे जितने सर्वेलेंस इक्विपमेंट हैं वो सारी चीज़ें लगा के दो तीन महीने वहाँ पे रहने की और ट्राइंग टू फाइंड कि क्या हम नया ढूंढ सकते हैं।
कितनी ज़्यादा हार्श कंडीशंस है वहाँ? बहुत ज़्यादा।
नहीं, वहाँ पे उस लेवल पे उतनी हार्श कंडीशंस नहीं है, क्योंकि वो साढ़े चार हज़ार मीटर के आसपास है हाइट, मतलब कितने पंद्रह हज़ार फीट के आसपास, तो कंडीशंस उतनी हार्श नहीं है। और जब आप इस माइंडसेट से जा रहे हो कि आपको कुछ करना है, फिर तो सारा एडम बंदोबस्त आप करते ही हो ना। आप अपना टेंट लेके जाओगे, आप अपने खाने पीने का राशन लेके जाओगे, पोर्टर्स होंगे, सप्लाई चलेगी, मतलब जिसने करना है वो हो सकता है।
टोटल कॉस्ट कितनी है रफली?
या बहुत ज़्यादा नहीं होगी, बहुत ज़्यादा नहीं होगी,
कितनी रफली
दस पंद्रह लाख।
टोटल तीन महीने के लिए?
हाँ, मतलब थोड़ा सा वर्कआउट करना पड़ेगा, बट ऐसा इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। मैं वैसे ही बहुत शू स्ट्रिंग बजट पे काम करने का मेरे को पता है क्या करना है। आपको क्या मतलब बेसिकली आपको अपने रहने का अरेंजमेंट करना है, आपको परमानेंट खाने का अरेंजमेंट करना है, आपको सर्वेलेंस इक्विपमेंट, उसकी बैटरी चार्जिंग का हिसाब किताब करना है। जो और जहाँ पे हमको yeti साइट हुए थे उससे करीब क्या कहते हैं चार घंटे पहले एक रहने की जगह है, मतलब लॉज टाइप की तो नहीं है, मतलब ऐसी जहाँ चाय पानी उस एक्सपीडिशन पे जो रास्ते पे जाते हैं तो वो ऑलरेडी स्टॉक करके रखता है वहाँ पे, वहाँ पे हेलीपैड है। तो Adam wise it's not that a challenge, but चक्कर ये कि करना कौन चाहता है, वो वाली बात है।
पर लोगों ने ट्राई किया है ये
किसी ने नहीं, कभी नहीं कुछ ट्राई नहीं किया किसी ने,
to actually go and systematically search for a yeti?
किसी ने नहीं किया ट्राई। एक मैं उस बंदे का नाम बोल रहा हूँ, उसने करीब बीस, ये मैंने पिछले प्रोग्राम में बताया था, उसने करीब तीस साल तक रिसर्च करने की कोशिश करी, पर वो अकेला लगा हुआ था और वो बहुत लोअर हाइट्स में ढूंढ रहा था और उसको कभी कुछ मिला नहीं। रेनॉल्ड मैसनर जिसने फोर्टीन एट थाउजेंड में पहली बार चले चढ़े थे, मतलब is the biggest legend in mountaineering circle, he also did lot of research. Monasteries monastery में जाके उसको कई पुराने स्कल्स मिले थे, कुछ मिले थे, पर he could not find anything concrete. तो अभी तक किसी ने कुछ किया नहीं है इसके बारे में।
But आपकी मेंटालिटी क्या होगी वहाँ? आप I am sure आप फिर से उसी स्पॉट में जाओगे जहाँ आपको फुटप्रिंट्स दिखे थे, जो जिसकी बातें हुई थी लास्ट टाइम।
हाँ हाँ
फिर क्या?
यार, केवल वही उसी स्पॉट पे नहीं, पर उस लेवल उस, क्योंकि मेरी ऐसी सोच है कि yeti ऐसी जगह अगर है yeti तो ऐसी जगह पे नहीं होगा जहाँ पे बहुत ह्यूमन हैबिटेशन है। वो हमेशा जहाँ वेजिटेशन ख़त्म हो रही है और जहाँ पे विल्डरनेस है, केवल उस एल्टीट्यूड पे ही रहेगा। क्योंकि नीचे तो अभी तक देख लिया होता उसको, अगर वो ऐसे जंगलों में जहाँ लोगों ने जनरली उसको ढूंढा है, क्योंकि वो तो यार वहाँ पे तो झाड़ियाँ भी उस फुटप्रिंट के नीचे दबी हुई थी, मतलब कोई तो चला है उसके ऊपर, उसमें तो कोई शक की बात ही नहीं। हमारे पास तो वीडियो फुटेज है पूरा का पूरा उसका, उन फुटप्रिंट्स का। तो मतलब उस लेवल पे, और भूटान में भी कुछ लोगों ने साइट किया है, तो वो जो एल्टीट्यूड है साढ़े चार हज़ार से पौने पाँच हज़ार मीटर तक का, जहाँ पे वेजिटेशन ख़त्म हो रही है और पहाड़ियाँ सारी शुरू हो रही हैं, तो उस लेवल पे मिलने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं।
पता है yeti को लेकर मेरे थोड़े से <laughs> सवाल हैं, तो <laughs> मैं बहुत डायरेक्टली पूछूंगा कि yeti अकेला तो नहीं रह सकता, फैमिली के साथ रहता होगा या रहती होगी,
हाँ यार, कुछ पता नहीं है, मतलब अटकल नहीं लगा सकते हम। आ, उसके अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है, देखा ही नहीं आज तक। मतलब पहाड़ी लोग बोलते हैं उन्होंने देखा है, उन्होंने तो हंड्रेड परसेंट देखा है, पर उन्होंने कभी फैमिली नहीं साइट करी है, उन्होंने इंडिविजुअल yeti साइट किया है।
बट लाइफ स्पैन क्या होता होगा?
कुछ आइडिया नहीं, कुछ भी आइडिया नहीं।
बेसिकली एक स्पीशीज ही है वो, technically biologically speaking if it exist it's a species, मतलब रिप्रोडक्शन भी होगी, मतलब एक लव लाइफ भी होगी।
हम्म हाँ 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 हंड्रेड परसेंट। हाँ, कुछ ना कुछ मतलब सोशल स्ट्रक्चर तो कुछ ना कुछ हो गई उन लोगों का, हैबिटेशन भी कुछ ऐसी होगी उनकी। पर क्योंकि वो या तो वो इतने दुर्गम इलाकों में रहते हैं कि वहाँ पे, क्योंकि जब आप इस एल्टीट्यूड के ऊपर जाते हैं तो आप सीधे जैसे मकालू जैसे मकालू चढ़ने जा रहे थे, मकालू के बेस कैंप पे जा रहे थे, तो लोग तो केवल एक पतला सा रास्ता लेते हैं। आसपास जो इतने बड़े बड़े पहाड़ हैं, स्ट्रीम्स हैं, वहाँ पे तो कोई जाता नहीं है ना, क्योंकि किसी को कुछ लेना देना नहीं है। और उसका कैमोफ्लाज मेरे को लगता है बिल्कुल बर्फीले इलाकों से मिलता जुलता हुआ कि आप उसको ईजिली स्पॉट नहीं कर सकते। मतलब ऐसी कुछ अटकलें हैं, बाकी तो वहाँ जाके पता चलेगा यार क्या कहानी है। चौबीस घंटे जब आप कुछ जग, किसी जगहों का सर्वेलेंस करोगे, कुछ होगा तो पता चलेगा क्या कहानी है। मैमथ के भी आपको वो मिल गए हैं, मतलब now they are trying to revive mammoth, है ना, उसके सब D N A V N A और बोन्स और वो सारा कुछ, जिसका अभी तक किसी को कुछ भी नहीं मिला है।
हम्म हम्म
बट अगेन साइबेरिया फ्लैट था, मैमथ के बारे में पता था लोगों को, पता था यहाँ पे बहुत बड़ा ग्रेवयार्ड हो सकता है मैमथ का, यहाँ पे मिलेगा, पर इसके बारे में किसी को आइडिया नहीं है। और ये इलाका बहुत दुर्गम है, पर किसी ने कोई रिसर्च अच्छी तरह करी नहीं है इसके ऊपर।
क्यों? Just people don't care enough.
हाँ, क्योंकि हमारा एक तो first of all scientific temperament है ही नहीं ना हम लोगों का। जब मैंने पिछली बार भी कहा था, अगर ये किसी यूरोपियन या अमेरिकन एक्सपीडिशन ने देखा होता अभी तक पता नहीं कितने हेलीकॉप्टर और कितने एक्सपीडिशन लॉन्च हो चुके होते अभी तक, क्योंकि बहुत बड़ी चीज़ थी वो। पर हम लोगों का एटीट्यूड ही नहीं है कि यार वो उसको हम हवाबाजी में ही इधर उधर कर देते हैं, सब बकवास है, इंडियन आर्मी कुछ काम नहीं है, हनुमान जी ढूंढ रही है, पता नहीं क्या क्या, इस चीज़ के चक्करों में बिल्कुल साइंटिफिक टेम्परामेंट नहीं है हम लोगों का। ऊपर से हम एडवेंचरस नहीं है फ्रैंकली।
इंडियन मिलिट्री के जनरली एक्सपीडिशन बेस्ड ऑपरेशंस होते हैं, as in other than rescue ops या other than anti counter terrorism ops, कुछ ऐसे एक्सप्लोरेटरी मिशंस होते हैं,
हाँ हाँ, एक्सप्लोरेटरी तो कम होते हैं, पर इंडियन आर्मी की प्रॉपर माउंटेनियरिंग टीम है और इंडियन आर्मी का मिशन है सारे एट थाउजेंड मीटर क्लाइंब करने का। तो इंडियन आर्मी ने बड़े ज़बरदस्त माउंटेनियर्स इंडियन आर्मी में, जिन्होंने बहुत बार fourteen thousand metre peak climb करी है बहुत सारी।
क्यों?
एक तो यार इससे हमारी प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी होती है ऐसे एरियाज़ में ऑपरेट करने की। दूसरा ये it's a major achievement ना यार, एट थाउजेंड मीटर क्लाइंब करना, चौदह ही है दुनिया में। तो वो एक स्पिरिट भी इंस्टिल होती है आर्मी में। और आर्मी तो स्पोर्ट्स को I think India में सबसे बड़ा प्रमोटर स्पोर्ट्स का इंडियन आर्मी है। आधे से ज़्यादा मेडल इंडियन आर्मी, मतलब काफ़ी सारे मेडल इंडियन आर्मी का जो मिशन ओलंपिक्स है उसके थ्रू मिल रहे हैं। तो उसी के चलते मतलब इंडियन आर्मी ने तो काफ़ी राउंड the world selling भी करी है इंडियन आर्मी की एक टीम ने, और ये एक रहा है मिशन शुरू से। अब अब क्योंकि पांच पीक पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है अबाउ एट थाउजेंडर, तो वो तो पॉसिबल है नहीं शायद। तो वो और मतलब वो एक adventure की स्पिरिट होनी ज़रूरी है ना कि आप केवल अपने आप को डाल रहे हो ऐसी मुसीबतों में, अपनी स्किल्स होन कर रहे हो, एक बहुत सेंस ऑफ अचीवमेंट होता है बहुत बड़ा। तो इसीलिए है इंडियन आर्मी का काफ़ी काफ़ी जोर रहता है इंडियन आर्मी का ऐसी चीज़ों के ऊपर।
Back to yeti,
hmm
आपकी मेंटालिटी रहेगी क्या पर एक्सप्लोरेशन के पर्सपेक्टिव से? मतलब आप बस फ्री एक्सप्लोरेशन करोगे उस एरिया में?
यार ऐसी जगहों पे तो यार क्या कहते हैं, पर आजकल सर्वेलेंस डिवाइसेस बहुत अच्छी आ गई है ना, आप चौबीस घंटे कैमरे ला के रखो उस जगह पे, जो रा मतलब जो डे नाइट कैमरेज होते हैं वो सारे चलते रहे। अभी तो ड्रोन्स भी हैं, तो you can मतलब जिस इलाकों में आप नहीं जा सकते वहाँ पे आप ड्रोन फ्लाई कर सकते हो। बट it's basically मतलब एक पेशेंस गेम है, आप कितने पेशेंट हो, कितने टाइम बैठना चाहते हो, मतलब ये एम्बुश टाइप कहानी है, ठीक है, कि आप बैठे हो देख रहे हो। और मोशन ट्रिगरिंग कैमराज होते हैं सारे आजकल, तो मतलब वो हमारे पास बहुत बड़ा एक एडवांटेज है ना, पहले के टाइम में नहीं था। पहले के टाइम में तो जो आप ऑब्जर्व कर रहे हो वही आप देख पा रहे हो, अभी तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। आप जितने भी पॉसिबल साइट्स आपको लगती हैं हर जगह आप कैमरे फिट करके रखो।
Are you open to vlogging this whole thing?
हाँ यार अब मैं करूँगा, क्योंकि अब मैं हूँ दो तीन साल, तो मेरे दिमाग में तो बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि मेरे को कुछ करना है, बहुत सारे चल रहे हैं आइडियाज़। एक और इंटरेस्टिंग सीरीज़ बनानी थी एक बहुत बड़े प्रोड्यूसर के साथ, जब मैं कोरोना से पहले का था ये, जो अभी ठंडे बस्ते में चला गया, तो उसको दोबारा रिवाइव करना, बहुत सारे प्लान्स हैं, तो देखते हैं।
आपको प्रोड्यूसर की ज़रूरत नहीं है बेसिकली, आपको फाइनेंसिंग की ज़रूरत है और एक कैमरा असिस्टेंट की ज़रूरत है शायद, केपेबल कैमरा असिस्टेंट।
हाँ हाँ उससे हम्म इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, देखते हैं।
बहुत डूएबल है ये।
हाँ डुएबल है यार वो, और करना चाहिए हम लोगों को ऐसी चीज़ें, क्योंकि हमारे देश में हमको एक्सप्लोरेशन की और ओरिजिनल थॉट की और किसी एक लीड को उसके कंक्लूजन तक ले जाने की वो मादा हम लोगों ने पहले था, अभी नहीं है। खासकर when it comes to जब आउटडोर सी चीज़ें हैं या जहाँ पे बहुत रिस्क इन्वॉल्व है, जहाँ फिजिकल एक्सर्शन है, जहाँ हार्डशिप्स हैं, वो उस टाइप का चीज़ें ख़त्म हो गई हैं।
मिलिट्री में सैम बहादुर को लेकर क्या कहा जा रहा है?
ओ यार it's a fantastic movie यार, फैंटास्टिक मूवी, बहुत अच्छी बनाई है।
पॉजिटिवली रिसीव कर रहे हैं?
हाँ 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 यार, he is a legend, मतलब I think everyone looks up to him, क्योंकि उसके बाद मतलब the way he led people in the, जितना वो आउटस्पोकन थे, जो उन्होंने आर्मी की गरिमा बना के रखी पूरे वक्त, कि वो किसी पॉलिटिशियन के सामने कभी झुके नहीं, कि उनका एक ही चीज़ था आर्मी, उसके अलावा उन्होंने उनके कोई इंटरेस्ट नहीं थे, उन्होंने कोई पोजीशन नहीं ली, वो कहीं एम्बेसडर बन के नहीं गए, कुछ नहीं किया उन्होंने। और वो जो मैंने पिछली बार ही बोला था, जब उनको फील्ड मार्शल बनने के बाद जो पेंशन इंक्रीज़ हुई थी, उनको कभी वो पेंशन नहीं दी गई, वो ब्यूरोक्रेटिक उलझनों में उन्होंने कभी उस इशू को कभी रेज़ नहीं किया। ऑन his death bed उनको वो चेक ला के दिया था किसी ब्यूरोक्रेट ने। तो he was a phenomenal guy यार। एंड और वो बंदे थे ना जो एक्शन देख के ऊपर जनरल बने हैं, वो हमेशा बहुत अच्छे जनरल। उन्होंने तो वर्ल्ड वॉर टू पूरा देखा था, उसके बाद सारी लड़ाइयाँ देखी, फोर्टी सेवन की लड़ाई देखी उन्होंने, सारी लड़ाइयों का हिस्सा रहे, और उसके बाद वो जनरल बने। और ही पास्ड आउट मतलब काफ़ी नीचे मेरिट में काफ़ी लो पास आउट होते हैं मेरे ख्याल से आई में, क्योंकि वो पंगेबाज थे शुरू से, क्योंकि वो, वो वाली कहानी है ना, competence breeds lot of confidence.
कॉम्पिटेंट थे तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो भी कॉम्पिटेंट होगा उसको वो एक और वो है, मेरे को बड़ा लगता है कि एक वो बोलते हैं ना first impression is the last impression, मेरे को सबसे मतलब गलत बात लगती है वो। You can make some, थोड़ा सा आपको हल्का सा आइडिया हो जाता है, पर जो इनकॉम्पिटेंट लोग होते हैं ना, they are more focused about making first impression, क्योंकि that is all they have. जो कॉम्पिटेंट लोग होते हैं ना, वो रहते हैं ठीक है देख लेंगे कर लेंगे बाद में, मतलब they are not so, उनकी इतनी नहीं अटकी पड़ी कि यार मैं पहली बार में कोई मेरे से इंप्रेस हो जाए, क्योंकि they are so confident about themselves. Under confident लोगों को लगता है यार वो पावर ड्रेसिंग और पता नहीं पॉलिश्ड इंग्लिश एंड पता नहीं क्या क्या सारी चीज़ें। तो इसीलिए हमारा प्रोबेशन बहुत लंबा होता है, तुम्हारे फर्स्ट इंप्रेशन से काम नहीं चलेगा, है ना। तीन महीने छः महीने का प्रोबेशन है कि जहाँ ठोक बजा के अच्छी तरह से देख के आ, उस, और वो एक किसी भी अच्छी चीज़ में यही होती है कहानी।
Do you miss picking up weapons?
Not at all. मेरे को तो अभी भी मिल जाएगा, मेरे को ऐसी कोई परेशानी नहीं है, बहुत सारे लोगों को मारना चाहता हूँ।
<laughs> Sir मजाक कर रहे हैं गाइस।
<laughs>
फेवरेट वेपन आपका कौन सा था?
यार हमने ज़्यादातर वो एम फिफ्टी एट यूज़ करी थी, वो चेक वेपन हुआ करता था। उसके बाद टेवोर, जब मैं निकल रहा था फौज से तो टेवोर आई थी, पर हम हमेशा से M fifty eight V Z use करते थे।
लेमन्स लैंग्वेज में समझाइए।
नहीं नहीं, वो जैसे ए के फोर्टी सेवन ऐसी M fifty eight V Z है।
Semi machine gun.
हाँ, ऑटोमेटिक राइफल है।
ओके,
हाँ, असॉल्ट राइफल है, ऑटोमेटिक असॉल्ट राइफल।
मुझे कुछ नहीं पता वेपन्स के बारे में।
हाँ, जैसे ए के फोर्टी सेवन होती है ना, ऐसे ही ए के फोर्टी सेवन तो रशिया की है, और फोर्टी सेवन उसके आगे इसलिए लगाया क्योंकि फोर्टी सेवन में बनाई थी उसने, तो उसके अलग अलग वर्जन आए बाद में।
जी।
तो ऐसे ही चेक चेकोस्लोवाकिया का बना हुआ वेपन था M fifty eight V Z, तो हम लोग इसको यूज़ किया करते थे, केवल special forces में था। It was much lighter than A K, as good as A K, as efficient as A K, fantastic weapon. तो वो केवल special forces में हुआ करता था और कहीं इंडियन आर्मी में नहीं था वो वेपन। तो फिर वो फेज आउट करके फिर टेवोर राइफल आई थी दो हज़ार दस वगैरह में, नौ या दस में फिर टेवोर राइफल आई थी जो हमने इसराइल से ली थी। ये वो seven point six two M M हुआ करता था, ये five point five two M M होती है ये वाली राइफल, तो थोड़ा बहुत अंतर है इसमें। नाइट वो बिल्कुल ही बेसिक वेपन था, उसमें साइट्स फिक्स नहीं हो सकती थी, कुछ नहीं हो सकता। तो अब समय के साथ तो अब काफ़ी चीज़ें विदाउट नाइट साइट तो आजकल वेपन का कोई मतलब ही नहीं है। तब भी हमको बहुत चैलेंजेस होते थे क्योंकि नाइट साइट होती नहीं थी, how do you engage an enemy at night, तो अटैचमेंट्स अटैचमेंट्स वो होते रहते थे, जुगाड़ चलती रहती थी। तो अभी तो खैर things have improved a lot.
जब आपने कहा कि जुगाड़ के थ्रू आपने वेपन्स को इम्प्रूव किया, my question is जुगाड़ के थ्रू आप वेपन्स के साथ खेल कैसे सकते हो?
हाँ यार, नहीं खेल मतलब खेलना पड़ता था ना, क्योंकि आप आप रात को देख ही नहीं पा रहे हो, एम्बुश में बैठे हो। एंड हमारे पास इसराइल की नाइट साइट्स हुआ करती थी, तो फिर हमने उसके कवर के ऊपर कॉन्ट्रैप्शंस बनाए थे उस साइट को फिक्स करने के लिए। पर आप उस साइट को, अब क्या होता है, साइट भी आप वेपन के साथ ज़ीरो करते हो, है ना, कि जहाँ पे साइट दिख रही है वहीं पे राइफल का फायर होगा। तो वो दिख तो जाती थी, क्योंकि अब आप एक हाथ से नाइट साइट से देखो दूसरे हाथ से फायर करो, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ऑपरेशन में, क्योंकि आपके पास कुछ ही सेकंड है फायर ओपन करने के लिए। तो हम लोगों ने जुगाड़ करके उसको फिक्स किया था, वो पूरे ट्रुप में किसी एक बंदे के पास ही हुआ करता था।
उसने फायर खोला है तो बाकी लोग भी फायर खोलेंगे। But then we also used to have claymore mines. Ambush में हम क्लेमोर माइंस ला के रखते थे, तो क्लेमोर माइन का किलिंग एरिया बहुत ज़्यादा होता है, तो उसमें आपको एम करने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि उतने एरिया में तो जो आया वो मरेगा, है ना। तो वो एक बार जैसे नाइट साइड से दिख गया कि टेररिस्ट आ रहे हैं, और जहाँ पे हमने सोचा था अगर उसी ट्रैक से जा रहे हैं तो हम क्लेमोर माइन फायर कर देंगे तो तो मरेंगे ही मरेंगे सारे। पर जैसे एनकाउंटर चल रहा है, कुछ हो गया रात के टाइम, मिलिटेंट्स निकल गए and then you have to fire करना है, या जहाँ से आपने सोचा था वहाँ से नहीं जा रहे कुछ और, या रास्ते में एकदम से आपको टेररिस्ट दिख गया और you have to open fire, तो काफ़ी वो होती थी सिचुएशन, क्योंकि बाकी की फौज तो ब्लाइंड है, तो कुछ कर ही नहीं सकती, दिख ही नहीं रहा है कुछ।
सर और हार्ट के अलावा और कौन से सेंसिटिव स्पॉट्स होते हैं बॉडी पर इन ऑर्डर टू किल?
मतलब अनार्म्ड कॉम्बैट में
नहीं नहीं, जब आप किसी को शूट कर रहे हो, your mentality as a soldier is head shot लेना है, I am assuming.
हाँ, या मतलब above the waist, above the waist तो होने लगी, क्योंकि पैरों में अनटिल अनलेस फीमर की वो आर्टरी जो आर्टरी है वो पंचर हो जाए, उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, मतलब डला रहेगा, वो मरेगा नहीं। अगर वो हो गई वहाँ से, एक्सेसिव ब्लीडिंग हो रही है वहाँ से, वो तो वहाँ पक्का मरेगा। But the aim is to shoot waist above इतना, क्योंकि वो मूविंग टारगेट है, है ना। तो आप वो जो अगर आप स्नाइपर हो, क्योंकि जैसे क्रॉस एल सी ऑपरेशंस होते हैं ज़्यादातर स्नाइपिंग होती है आजकल, अंदर भी जाके मारे हैं, हमारी यूनिट ने भी मारे हैं, बहुत सारी यूनिटों ने मारे हैं, अक्रॉस एल सी जाके भी ऑपरेशंस हुए हैं। वो तो बिल्कुल प्रॉपर वो होते हैं कि गए, बिल्कुल प्रॉपर फायर फाइट हो रही है क्लोज रेंज से। I have never taken part in those operations, अभी बाद में हुए हैं वो, बट अदरवाइज स्नाइपिंग होती है प्रॉपर कि स्नाइपर बैठा हुआ है, वो पक्का हेडशॉट ही लेता है, मतलब एक हज़ार मीटर से वो फायर करेगा and he will take the headshot. इतनी एक्यूरेसी है स्नाइपर्स में इंडियन आर्मी के।
स्नाइपर्स की पर्सनैलिटी कैसे होती है? अलग होती है पर्सनैलिटी?
हाँ, अलग तो होती है यार। एक तो एक तो he has to be very good what he does, मतलब उसकी फायरिंग तो खैर वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। दूसरा उसमें पेशेंस बहुत ज़्यादा चाहिए, क्योंकि आप स्नाइपिंग में एक ही जगह पड़े हो, एक ही जगह वो हो, आपकी वेपन परमानेंटली पॉइंटेड है और आपको कुछ ही सेकंड का टाइम मिलेगा और उसी में आपको शूट करना है। तो you can't be to fidgety कि आप एक घंटे एक जगह नहीं लेटे रह सकते या चार घंटे एक जगह नहीं लेटे रह सकते या बैठे हो, जो भी आपने पोजीशन ले रखी फायरिंग करने की। तो बहुत ज़्यादा पेशेंस चाहिए, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस चाहिए, आ, बहुत ज़्यादा डेडिकेशन चाहिए, फोकस, है ना। तो होते स्नाइपर अलग होते हैं, वो हर कोई बंदा स्नाइपर नहीं बन सकता
um, कैसे सेलेक्ट किए जाते हैं, not just based on shot accuracy?
यार। अब एस एफ में ये है कि क्योंकि आप उन्हीं बंदों के साथ इतने टाइम से ऑपरेट कर रहे हो, तो यू आपको हर किसी बंदे की एक एक चीज़ पता है, you know them inside out, तो वो आप पता चल जाता है अपने आप कि स्काउट के लायक बंदा कौन है, है ना, कौन आर एल उठा के चलने के लायक है, कौन स्नाइपर बनने के लायक है, कौन खबर ढूंढने के लायक है। क्योंकि if we are together all the time चार पाँच सालों में, तो हम एक दूसरे की सारी खूबियाँ और सारी बुराइयाँ जानते हैं, स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स और वीक पॉइंट्स जानते हैं। तो ऐसे ही अब ऐसा भी नहीं है मतलब दस पंद्रह लोगों को सिलेक्ट किया जाएगा, जितने भी उसमें से कुछ लोग पक्के स्नाइपर बनेंगे, तो एट्रीब्यूट्स तो पता चल जाते हैं। ये एस एफ का बेस्ट पार्ट है, क्योंकि हम इतने टाइम साथ रह रहे हैं और सब कुछ जानते हैं।
आपकी स्ट्रेंथ क्या थी ऑपरेशंस के दौरान?
यार अफसर का ऐसा रोल होता है कि यार अफसर को सब कुछ देखना होता है। मेरी तो स्ट्रेंथ यार, अब मैं अपनी तारीफ क्या ही करूँ, बहुत कर चुका हूँ।
<laughs> नहीं बट मतलब आपका रोल क्या था?
<laughs> वो तो मेरे जूनियर्स बताएंगे या सीनियर्स बताएंगे कि मेरी स्ट्रेंथ क्या थी। यार एज अफसर तो आप सारी चीज़ों में इन्वॉल्व हो, लीडरशिप तो है ही है, मतलब खबर कैसे आनी है, आपके बंदों की ट्रेनिंग कैसे हो रही है, है ना, हायर फॉर्मेशन के साथ आपको टाइप करना है, बगल की जो बटालियंस है उनके साथ आपको अच्छे रेपुटेशन बना के रखनी है, आप हर जगह घूम रहे हो, खबर ला, मतलब सारी चीज़ों में the buck stops at you, है ना।
लीडरशिप,
चाहे आपके अच्छे ऑपरेशन हुए चाहे बैड ऑपरेशन हुए, you are the one responsible. तो उसमें तो अफसर का तो इन्वॉल्वमेंट हर जगह है ही। उसमें हम अच्छे बंदे को जानते हैं कि वो केवल ऑपरेशंस में अच्छे हैं। जैसे बंदों के साथ ऐसा है कि उनका वो है, क्या कहते हैं, कोई एडम देख रहा है, कोई लॉजिस्टिक्स देख रहा है, कोई ट्रेनिंग देख रहा है ना। अफसर तो हर जगह रिस्पॉन्स, हाँ हम किसी में कम नहीं हो सकते। जो हम हमारी फायरिंग बहुत अच्छे फायरर से शायद थोड़ी सी कम होगी, पर हमको we have to be among the best firers. हमको सिग्नल ऑपरेटर से शायद थोड़ी सी कम नॉलेज होगी, पर हमको तकरीबन उतना आना चाहिए कि सब कुछ आना चाहिए कि सिग्नल मेडिकल स्पेशलिस्ट जो चल रहा है हमको सब कुछ आना चाहिए कि आई वी कैसे लगानी है, गन शॉट वुंड हो गया तो उस पर उसको कैसे ड्रेस करना है, स्प्लिंट कैसे लगानी है, हमको सब कुछ पता होना चाहिए। तो जितने भी स्पेशलिटी है हमारी वेपन हैंडल करने की, नेविगेशन हमको पूरा आना चाहिए, है ना। हालांकि ये सारे काम हर कोई कोई दूसरा कर रहा है, क्योंकि मैं सब कुछ नहीं कर रहा हूँ, ये सारे कामों के लिए स्पेशलाइज्ड लोग हैं। तो हर किसी बंदे की प्राइमरी और सेकेंडरी स्किल होती है। वो बंदे भी दो स्किल्स में ट्रेंड हैं पूरे, हम तो सारी पांचों स्किल्स में ट्रेंड हैं। डेमोलिशन है तो हमको पूरा डेमोलिशन आना चाहिए कि एक्सप्लोजिव लगाने, घर गिराने तो कैसे लगेंगे एक्सप्लोजिव, लगा कोई और रहा है पर मुझे पूरा पता होगा, या मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ चीज़ों को कैसे करना है। तो एज एन ऑफिसर तो you have to be good at everything, क्योंकि आप बंदों को ट्रेन कर रहे हो, you have to be better than them, है ना। तो सारी चीज़ें, टैक्टिक्स भी आपकी साउंड होनी चाहिए, आपकी इंटेलिजेंस कलेक्शन साउंड होना चाहिए, वेपन हैंडलिंग साउंड होनी चाहिए, फायरिंग साउंड होनी चाहिए, मेडिकल साउंड होना चाहिए, and then on top of that you have to be very calm and cool and quiet also, है ना। तो you there is no escape, you have to be <laughs> you have to be best at whatever you do.
मतलब इन अ वे ऑलराउंडर होता है, प्लस एक पर्सनालिटी एंगल भी है।
हाँ जी हाँ जी, वो तो बिल्कुल हाँ। प्लस आपको सबकी परेशानियां हैंडल भी करनी है, मतलब जो पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं सब कुछ है यही। अब ऐसे थोड़ी कि ऑपरेशन में चले गए तो सब कुछ, किसी के घर में कुछ प्रॉब्लम है, कभी कुछ हो रहा है, दस तरीके की चीज़ें होती रहती हैं, तो सब सारी चीज़ें हैंडल करनी है। तो वो वो as as a individual you have to be strong in character and strong in everything else as well.
Operations के दौरान आप फैमिली के बारे में सोचते थे?
यार तब तो फ़ोन वोन होते ही नहीं थे। तीन महीने में एक बार कभी कॉल करने का मौका मिलता था, क्योंकि मोबाइल वगैरह तो दो हज़ार पाँच या छः में आए। उसमें वही तो बोलता है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप का लोग गाना गाते रहते हैं। पहली बार मैंने लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप ना सूडान में सुनी थी। वहाँ शाम को ना कुछ करने को नहीं होता था, हम वो देख रहे थे how I met your mother, एक कॉमेडी सीरीज हुआ करती थी।
हाँ हाँ।
तो उसमें लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप उसने डायलॉग मारा, but how will you sustain, वो कहीं दो सौ किलोमीटर दूर जा रही थी। मैंने सोचा क्योंकि कॉमेडी सीरियल है तो शायद ये मजाक कर रहे हैं लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप। मैंने बोला इसमें ये कौन सा लॉन्ग डिस्टेंस है भैया, हमारी तो चिट्ठियाँ तीन महीने में पहुँचा करती थी।
फ़ोन कॉल क्या कहते हैं, मुश्किल से महीने में कभी एक बार कॉल लग गया तो मतलब गनीमत थी, वो भी नहीं लगता था। करीब कभी कभी तो चार पाँच महीने में एक बार फ़ोन पे बात होती थी। और जब शादी नहीं हुई थी, आप पहुँचो सौ किलोमीटर ड्राइव करके जहाँ पे फ़ोन था, तो कई बार वो फ़ोन ही ख़राब होता था, फिर वापस आओ, फिर जाओ कभी, फिर अगले महीने सौ किलोमीटर फिर गए कभी फ़ोन करने के लिए, तो सिंगल लाइन हुआ करती थी तब लैंडलाइन में ना, two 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 line, चालीस मिनट में फ़ोन कॉल कनेक्ट होता था। पता चला लड़की के बाप ने फ़ोन उठा लिया तो ऐसा कैसा फ़ोन वापस रख दिया, फिर वापस आ गए। <laughs> तो यार मतलब अभी चैलेंजेस क्या हैं, अभी तो कुछ डिस्टेंस तो कोई, पहले तो होता था distance makes a heart go fonder, कहीं किसी ने ये इक्वेशन नहीं बनाया है कि डिस्टेंस is directly relation क्या directly related to love, intensity of love, ऐसा तो कुछ नहीं है कि यार सौ किलोमीटर तक प्यार था, दो सौ किलोमीटर कम हो गया, पाँच सौ किलोमीटर बिल्कुल ही ख़त्म हो गया, ऐसा तो कुछ नहीं है ना। और आजकल तो डिस्टेंस बजाय कम बात के ये ओवर वो ज़्यादा हो रखा है, हर बार हर बार मैं घर से निकल गया कॉल कर दी, यहाँ पहुँच गया कॉल कर, हमेशा तो कम्युनिकेशन हो रहा है यार, पूरे टाइम फेस टाइम या व्हाट्सएप वीडियो कॉल सब कुछ तो है, तो भी नहीं चल रही रिलेशनशिप इससे कुछ। और केवल मैं ही नहीं, मतलब मेरे सारे फौजी मेरे से ऊपर और कुछ कोर्स नीचे वालों ने तो सबने उतना ही टफ टाइम देखा है कि बीवी बच्चों का कुछ पता ही नहीं क्या चल रहा है, बीवी बच्चों को पता नहीं हस्बैंड की क्या हालत है, बात ही नहीं हो रही है, केवल चिट्ठियाँ, वो चिट्ठियाँ आज तक रखी हुई हैं हमारी, जो इतने सालों में लिखी हुई चिट्ठियाँ थी। तीन महीने में एक बार चिट्ठी आया करती थी यार। यहाँ बोलते हैं डिस्टेंस की प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम प्यार की है और डिस्टेंस को ब्लेम करने में लगे हूँ फालतू में।
आप सोचते हो इन इमोशंस के बारे में, ऑपरेशंस के दौरान प्यार होता क्या है, प्यार जनरली फैमिली, ऐसी सब चीज़ों के बारे में?
यार ये ना, ये इस अभी के टाइम में बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया। हमारे टाइम में इतना कॉम्प्लिकेशंस थी नहीं, मतलब बहुत सिंपल लाइफ हुआ करती थी और बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड हुआ करते थे। इतना जो कन्फ्यूजन मैं आज देखता हूँ, मेरे को तो, मैं ये नहीं बोलूँगा कि मेरे मतलब मेरे को बड़ा अजीब लगता है इतना कन्फ्यूजन क्यों है। और मेरे को लगता है शायद ये बहुत ज़्यादा वेस्टर्न इन्फ्लुएंस है, ये भी कारण हो सकता है शायद, क्योंकि हमने उनकी टर्मिनोलॉजी हम सीधे पिक करे जा रहे हैं, हम अपना कुछ नहीं सोच रहे हैं ओरिजिनल।
सेक्सुअलिटी बढ़ रही है दुनिया में बहुत ज़्यादा।
हाँ, सेक्सुअलिटी भी बढ़ रही है तो उनको शायद वो वो कमिटमेंट वाला वो हिसाब किताब भी नहीं है, क्योंकि लव और लस्ट में अंतर है, है ना। प्यार if you are too much into ये सारी चीज़ें हैं, तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं। पर मैं देखता हूँ ये वीना के पास ये पॉटरी के स्टूडेंट्स आते रहते हैं, तो यंगर जनरेशन के साथ मेरा बड़ा रिलेशन वो रहता है और मैं काफ़ी इंटरव्यू लेता रहता हूँ लोगों के जो आते रहते हैं ना ऐसी बातों बातों में। बिल्कुल स्टेबिलिटी नहीं है और बिल्कुल विश्वास नहीं है। पहले तो एक बहुत सुंदर इमोशन हुआ करता था विरह, वो तो शायद अभी ना किसी ने सुना होगा, जिसका लूज ट्रांसलेशन लॉन्गिंग है, है ना। तो वो वो लॉन्गिंग तो बची नहीं लोगों में यार, जो सबसे सुंदर इमोशन होता था प्यार का, कि आप छः महीने बाद किसी से मिल रहे हो ना, आपने उसका चेहरा देखा कभी, वही छः तस्वीरें हैं जो आप लेके गए, छः महीने तक आपने वही तस्वीरों को पलटा है और कुछ देखने के लिए नहीं, ना बात करी आपने, तो मतलब जस्ट इमेजिन कि क्या वो होता था। जब हम जाया करते थे, छुट्टी मुश्किल से महीने की भी नहीं मिलती थी, तो वीना अगले स्टेशन तक मेरे को ट्रेन में बैठ के छोड़ने आती थी कि किसी तरह वो टाइम थोड़ा सा लंबा हो जाए जो साथ हम रह रहे हैं। तो यार ऐसा कुछ डेडिकेशन अभी है ही नहीं लोगों में, तो Trust, faith, मतलब बहुत लंबा टॉपिक है।
Okay, back to your story.
<laughs> नहीं, पर these are the things that make life worth living and I feel really feel sorry about it, क्योंकि ये प्रोफेशनल राइज और to go high in life and to go high in profession are two very different things, है ना।
<laughs>
And we need to segregate that and understand that. And sometime हम ध्यान देते नहीं, समय आगे निकल जाता है और हमको वक्त मिलता नहीं है चीज़ों को रिपेयर करने का।
जो मैंने podcast के स्टार्ट में कहा ना कि आप सबसे मेमोरेबल गेस्ट हो, एक्चुअली इस लाइन की वजह से। To go high in profession is not as important as to go high in life.
हाँ यार बिल्कुल, वो तो और
Like I I realize this as the truth of podcasting in general. जिससे भी बात की है, अगर इतना दुख है, इतना ज़्यादा मटीरियल सक्सेस और प्रोफेशनल सक्सेस देखने के बाद, तो then what is the point of living?
हम्म हाँ मतलब it is, मतलब कई लोग जो बिल्कुल ही अगर डिटैच्ड है, इमोशनलेस हैं, मतलब एक अलग एक्सट्रीम है एलॉन मस्क टाइप के लोगों की, ठीक है, पर उनका एक अलग ही विजन है ज़िंदगी में यार, मतलब उनके you can't touch that and you can't form opinion because what Elon Musk is doing, क्योंकि यार वो सन की बंदा है, उसका मार्स पे पहुंचना है, उसको हुक और क्रुक जो कुछ करना है, मतलब वो अलग, पर हम नहीं हैं। और ये रियलाइज़ करना बहुत ज़रूरी है कि not everyone is extraordinary. We have, हमको अपने बारे में बहुत फ्रैंक होना चाहिए कि यार हम हैं क्या। हम मोटिवेशन और मोटिवेशन की तो बातें करते रहते हैं यार, ठीक है, पर ये हर किसी के बूते की बात नहीं है यार। ज़्यादातर लोग नॉर्मल ज़िंदगी बिता रहे हैं, उनके नॉर्मल मोटिवेशन है। तो अगर आप एक्स्ट्राऑर्डिनरीली हैप्पी रह रहे हो, that is one of the biggest achievements in life. मेरे से किसी ने बोला सर आप घूमते रहते हो तो ये क्या कहते हैं, कितना मुश्किल है, आसान है। मतलब मैंने बोला यार मेरे लिए तो बहुत आसान है, क्या है, साइकिल उठाओ, पैक करो, हवाई जहाज में डालो, टूरिस्ट वीज़ा लो, चले जाओ, साइकिल चला के वापस आ जाओ, इतना सही है, सिंपल प्रोसेस। पर इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें ना, बहुत सारी चीज़ें आपको छोड़नी पड़ रही हैं, आपको घर से दूर जाना पड़ रहा है, आप अनसर्टेनिटी में हो, आपकी बीवी, आपके पेरेंट्स आपको नहीं जाने देंगे। मतलब फिर मैं रियलाइज़ करता हूँ इसके पीछे बहुत बड़ा बड़ी चीज़ें हैं, लोगों के लिए इतना आसान नहीं है जाना।
ये डिसीजन कैसे लिया आपने पर?
यार ये डिसीजन, हाँ, जैसे मैं जब मुंबई में आया तो फिर मैं बहुत फ्रस्ट्रेट हो गया था, फिर मेरे को कुछ करना था और मेरा शुरू से था कुछ दुनिया घूमने का या देखने का या अलग कल्चर्स को एक्सपीरियंस करने का। और ये शायद मैंने पिछली बार भी बोला था कि यात्राएं हमारी स्पिरिचुअल ग्रोथ का सबसे बड़ा फैक्टर या मीडियम रही हैं। जब आप यात्रा करते हो, मतलब it is like आप सब कुछ अपने आवरण निकाल रहे हो। अगर आपको अपनी असलियत देखनी है तो आपको सब उतारना, मतलब मेंटली आपको अपने सारे प्रेजुडिसेस हटाने पड़ेंगे, सारे लगाव तोड़ने पड़ेंगे, सब कुछ करना पड़ेगा। और वो यात्रा उनका सबसे एक मेजर तरीका है। गुरु नानक से लेके स्वामी विवेकानंद तक, शंकराचार्य, मतलब सब बड़े बड़े ट्रैवलर थे। बहुत कम लोगों ने एक जगह बैठ के साधना करी, जब करी तो उसके बाद घूमे फिरे, बहुत उन्होंने देखा। तो ये सब मेरा वो था, वो बड़ी रेस्टलेसनेस थी। मैं नहीं, मैं, मेरे को I become very uncomfortable when I am too comfortable. मैं ज़िंदगी में कोई चीज़ ऐसी नहीं चाहता कि मैं कि यार मैं इसके बिना नहीं रह सकता, कि मैं अच्छे कपड़ों के बिना नहीं रह सकता, कि मेरे को अच्छा बिस्तर चाहिए सोने के लिए, कि मैं अच्छे खाने के बिना नहीं रह सकता, मैं फूडी हूँ। तो मेरे को इनसे बहुत डर लगता है कि यार मेरी कोई ऐसी कमज़ोरी ना आ जाए।
और मेरे संबंधों को लेके भी ऐसा ही है कि मैं किसी कोई संबंध, मैं हर किसी की डेथ इमेजिन कर चुका हूँ अपनी फैमिली में, क्योंकि मेरे मैंने देखा है लोगों को बर्बाद होते हुए
हम्म
कि उनके हस्बैंड की ऑपरेशन में डेथ हुई, वो आज तक नहीं संभल पाए हैं वो लोग, और मतलब अभी पंद्रह साल हो गए। तो मैं कभी किसी से इमोशनली अटैच तो मैं बहुत ज़्यादा हूँ, पर मैं हर किसी की डेथ इमेजिन कर चुका हूँ।
सेम। ये ये एक अंडररेटेड प्रैक्टिस है और कंट्रोवर्शियल सेंटेंस भी है, बहुत लोग ऑफेंसिव मानेंगे इसे, बट मैं मैं भी ये मानता हूँ कि एक सिमुलेशन करनी चाहिए एटलीस्ट Thoughts wise.
हाँ माने ऑफेंसिव, पर हाँ बिल्कुल यार। नहीं, और उसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आप उनकी ना अपनी ज़िंदगी में इंपॉर्टेंस फिर से रियलाइज़ करने लगते हो। जैसे किसी आपके किसी स्पाउस से या पार्टनर से या पेरेंट से किसी से आपकी बहुत गंदी लड़ाई हुई और वो दरवाज़ा खोल के चला गया और ये हुआ कि कभी बात नहीं होगी, तो मेरे को लगता है यार तुम क्या ये आखिरी याद रखना चाहते हो उसकी? क्या ये लड़ाई इतनी ज़्यादा ज़रूरी थी कि आप उसका चेहरा, अगर वो मर जाता है अभी तो क्या यही तुम्हारी was it really worth it कि ये, क्योंकि ये मैंने एक्चुअली देखा है लोगों को रिग्रेट करते हुए कि आखिरी बार वो इतनी गंदे तरीके से किसी से बात करी and he or she is no more. तो मेरे दिल में, और when you have, जब ये ख्याल दिल में होता है कि यार ये हमारे बहुत कम टाइम के संबंध हैं या कभी भी टूट सकते हैं, तो या किसी की डेथ हो सकती है, तो वो और हमको ना बहुत मैग्नानिमस बनाता है चीज़ों को। ऐसी फुद्दू की लड़ाइयों से, कुछ प्रिंसिपल की लड़ाई है तो ठीक है, पर ईगो हमें पता है कहाँ ईगो है कहाँ नहीं है, है ना, कि कौन सी फालतू की चीज़ें, तो वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती हैं वो चीज़ें। तो ऐसे जब मैं किसी को बहुत ज़्यादा किसी के प्यार में देखता हूँ, या जैसे आप बोलते हैं कि यार इसके बिना मेरी ज़िंदगी अधूरी है, या इनफैक्ट जब मैं किसी माँ को देखता हूँ एक छोटे बच्चे के साथ और वो उससे इतनी ज़्यादा अफेक्शनेट है और उसके लिए वो पूरी ज़िंदगी है, मेरे को लगता है यार अभी मरी है ये बच्चा तो इसकी क्या हालत होगी, या कभी सोचा है ऐसा, कभी विजुअलाइज़ किया है? क्योंकि मेरे को ये थॉट्स कैरी, मेरे को मरने से या किसी के उससे वो स्कैरी नहीं है, पर वो जो ट्रॉमा जो होता है ना उससे, क्योंकि मैंने देखी है चीज़ें लाइव, उससे मुझे बड़ी वो है, क्या कहते हैं, डर डर नहीं लगता, मतलब वो बहुत अनसर्टेनिटी उस टाइप की नहीं चाहिए हमको। अपने अंदर इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि क्योंकि हम अकेले हैं at the end of the day.
क्या आपने वो बोल्डर की स्टोरी सुनाई थी मुझे, the closest you came to death, वो आपकी थी ना, कि एक एक आप कहीं ऑपरेशंस पे, आप कहीं ऑपरेशन करने गए थे and as you walked ahead you saw boulder rolled.
हाँ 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 नहीं, एज I jump, वो बोल्डर एक उस पर एक छोटा सा पत्थर था, बहुत बड़ी स्ट्रीम बह रही थी नाले की, और एक छोटा सा पत्थर ऐसा था और उसके ऊपर वो बोल्डर टिका हुआ था, बहुत बड़ा बोल्डर, और वो क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा बह रहा था तो सब सारे रॉक्स लूज़ हो गए थे। हम एक्सपीडिशन पे गए थे कामेट के, जो it is India third highest peak, और हमको लौटते हुए हम रास्ता रैकी करने गए थे आगे, और उस रास्ते पे पिछले बीस सालों में कोई नहीं गया था, हम अगेन पहले थे उस रास्ते में, साउथ वेस्टर्न फेस क्लाइंब करने गए थे, और मैं केवल दस बंदों के साथ अकेला था आगे, और क्योंकि रास्ता बहुत दुर्गम था, हम बहुत लेट हो गए वापस आते आते, एंड आफ्टरनून तक आपको वापस आ जाना चाहिए क्योंकि फिर गर्मी के कारण बर्फ़ पिघलने लगती है, नारे बिल्कुल बहुत ज़्यादा पानी हो जाता है और सब लूज़ हो जाते हैं पत्थर। तो मैंने उस पत्थर पे जंप रख करके, पैर रख के जंप किया, वो पत्थर हटा और मतलब इससे भी बड़ा, मतलब बहुत बड़ा boulder, it just fell down, I could feel the wind.
और प्रॉब्लम यार, और ख़ासकर हमारे जैसी जिनकी ज़िंदगी रही है फ़ौजियों की बीवियाँ, मतलब हैट्स ऑफ टू देम यार, उनके लिए तो यार बहुत ज़्यादा टॉर्चर होता है। मेरे को, मैंने पता नहीं पिछली बार कहानी सुनाई थी कि नहीं कहानी, मतलब जो मेरी ज़िंदगी का सबसे दर्दनाक एक वाक़या था, मैं सुरनकोट में था तब और ऑपरेशंस हो रहे थे, एक मरोड़ करके पोस्ट थी, और उस रात को ना मेरा एंकल ट्विस्ट हो गया था, मतलब इतना ज़्यादा मेरा पैर सूज गया, मैंने सोचा फ्रैक्चर हो गया कि जूता काट के निकालना पड़ा। हेप्टर इवैक्यूएशन कुछ हुआ जब, हाँ क्योंकि एंकल जब ट्विस्ट हुआ पूरी स्वेल स्वेल हो गया मेरा पैर ना, और वो लेस वेस खोल के भी पैर वो निकल नहीं रहा था।
जूता काट के निकालना पड़ा।
तो एनीवेज एक मरोड़ करके पोस्ट थी, मैं वहाँ पे कुछ टाइम रहा, तीन चार दिन। हेप्टर इवैक्यूएशन कुछ हुआ नहीं, वेदर पैकअप था और मैं पैदल चलकर वापस आया, और तो it became even worse. फिर I went to Jammu, किसी काम से जाना पड़ा तो मैं हॉस्पिटल गया जम्मू। तो मैं जिस पोस्ट में था, मैं उस अफसर का नाम नहीं लूँगा, बहुत ही गजब के बंदे थे। तो उन्होंने मेरे को चिट्ठी दी, क्योंकि चिट्ठियाँ होती नहीं हैं तब तो, वही मैं जैसे बता रहा था उस ज़माने में बहुत टाइम लगता था चिट्ठी पहुँचने में। उसने बोला यार तू जम्मू जा रहा है तो प्लीज़ मेरे घर जाना है ना, ये चिट्ठी तू मेरी वाइफ को दे देना। और क्योंकि मैं तीन दिन उस अफसर के साथ था वहाँ पर, तो मेरी बहुत बातें हुई, हम we became very close. और काफ़ी पंगों में उन्होंने शादी करी थी, सब घर वालों से पंगे लेके सब कुछ करके। उनकी डेढ़ साल की छोटी सी बेटी थी एक। मैं गया और मैं जम्मू गया, फिर हॉस्पिटल में अपना पैर वैर दिखाने के बाद मैं मैम के घर गया, उनकी वाइफ के यहाँ। वो स्पेशल वो जो अलग से अकोमोडेशन होते हैं वहाँ पे रह रही थी। We I had lunch with her, उन्होंने खाना वाना बनाया, उनको मैंने चिट्ठी दी, उनकी छोटी बेटी से मैं साथ में खेला, मस्ती मारी। और मैं वापस आया तो लाइन से हेलीकॉप्टर्स आ रहे थे वहाँ पे, क्या कहते हैं, हॉस्पिटल में। तो मैं वहीं हॉस्पिटल बगल में ही था, तो मैंने पूछा क्या हो रहा है, बोला सूरनकोट में कोई एनकाउंटर हुआ है तो बॉडीज़ आ रही हैं कुछ और इंजर्ड लोग आ रहे हैं। मैंने बोला हम हम लोग भी वहीं पे सूरनकोट में ऑपरेट कर रहे थे। तो मैंने पूछा कौन, किसकी डेथ हुई है? तो उसने ना उसी अफसर का नाम लिया जिसने मेरे को, जिसके घर से मैं आ रहा था। And it was such a thing ना, क्योंकि मैं एक मिनट पहले उस घर से निकला था, उसकी वाइफ को पता भी नहीं है कि उसके हस्बैंड की डेथ हो गई। तो मेरे को तब लग रहा था यार कि इतनी बड़ी ट्रेजेडी हो गई, अभी उनकी वाइफ को और उनकी बेटी को कुछ ज़रा सा भी पता नहीं है कि क्या हो गया है। एंड I knew कि कितनी ट्रबल्ड ज़िंदगी थी उनकी, और मतलब वो सोचना ही मेरे को इतना खौफनाक लग रहा था कि अब उनका क्या होगा। तो तब से, और क्योंकि और ऐसे एक्सपीरियंसेस अनफॉर्चुनेटली थोड़े से देख लिए थे, तो मैं मतलब वही ना कि मैं किसी चीज़ को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाहता, और उसमें से डेथ एक है कि मैं कभी इससे इतना ओवरवेलम नहीं होना चाहता। और सेम मतलब हमारी मतलब केवल वीना ही नहीं, मतलब सारी आर्म आर्मी में जो लेडीज़ हैं, मतलब वो मतलब उनका हैट्स ऑफ टू देम यार, क्योंकि the kind of uncertainties that they face है ना, क्योंकि कुछ पता नहीं। अभी तो चलो रोज़ बातें हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है, कोई ऑपरेशन पे जाता है तो भी बता देता है, ऑपरेशन के बीच में से भी बैठ के बात करता रहता है, पूरे टाइम कम्युनिकेशन हो रहा है। पर वो बहुत ज़्यादा अनसर्टन टाइम्स थे, कुछ पता ही नहीं चलता था चीज़ों का। तो तब से ये चीज़ मेरे दिमाग में बहुत घर कर गई है। तो
जब मैं special forces वेट से बात करता हूँ, ऑलमोस्ट हर कोई ये कहता है कि to a large degree death is a luck based decision.
वो तो हंड्रेड परसेंट है, ऐसे कारण हो सकते हैं। बस ये होता है कि यार एक फ़ौज में ना एक इनहेरेंट डेंजर घर वालों को लगा रहता है। You anyone can die any time यार, है ना। रोड पे निकले एक्सीडेंट हो गया, फ्लाइट क्रैश हो गई, कुछ और हो गया, बंदा कभी भी। पर क्योंकि ऐसे प्रोफेशन इनहेरेंटली डेंजरस हैं और वो पॉसिबिलिटी हर किसी को पता है। बैंक में काम करने वाले को या डॉक्टर को ये नहीं है ना कि यार वो आज मैं काम पे निकला हूँ तो मर जाऊँगा, पॉसिबिलिटी ऐसा नहीं है। तो वो इनहेरेंट डर घर वालों को उस तरीके से रहता है। और जो फौज में बाहर हैं, ऊपर हैं, उनको इतना फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि it's part of their job. पर जो पीछे रह जाते हैं उनको तो बहुत ज़्यादा लगता है इस चीज़ का। तो इसीलिए वीना के साथ भी मतलब बड़ा क्लियर है कि हाँ भैया ये ये तो बातें कभी ना कभी होती हैं, तो वो स्ट्रेंथ होनी कि कल को कोई लॉस हो जाए तो उसको किस तरीके से लेना है। कभी मेरे को लगता है ज़िंदगी में ना कभी कोई ऐसा एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए जो आपको हिला के रख दे कि आप सोच ही ना पाओ कि आपको करना क्या है, रिएक्ट कैसे करो, क्या करो।
दोस्तों, ये था आज का podcast. सॉरी थोड़ा सा अब्रप्टली कट हो गया, पर ये एक लंबी नेचुरल कॉन्वर्सेशन थी जहां हमें लगा कि it's better to split it into two conversation. अगले पार्ट में there will be a lot more about Sushant sir's expeditions, Africa में क्या क्या देखा है, दुनिया भर क्या क्या देखा है, और इसी कॉन्वर्सेशन की एक कंटिन्यूएशन होगी। I hope you enjoy today's conversation. Look forward to part two. पर उसके पहले अगर आपने इस लेजेंड के साथ हमारे पिछले तीन podcast नहीं देखे तो उन्हें लिंक कर देंगे डाउन बिलो, प्लीज जाके देखिए। इनके साथ हमेशा मजेदार कॉन्वर्सेशंस ही होते हैं। That's all I have to say. Major Sushant will return soon on T R S.